ये पहली ही क्लास है और जैसा कि मैंने आपको नोटि जो अनाउंसमेंट वीडियो था उसमें जैसा कि मैंने आपको बताया था कि ये जो हमारी क्लासेस हैं, अब हम एलीट कोर्स को इस तरीके से ही स्टार्ट कर रहे हैं कि सबसे पहले हम कवर करेंगे सिलेबस। एक बार मैं आपको सिलेबस बता देता हूं जिससे कि आप भी अपडेटेड रहेंगे और मुझे भी ध्यान रहेगा कि हमने क्या कमिट किया है, ठीक है। तो सबसे पहले हम लैंग्वेज में कवर करेंगे एकेडमिक लेवल, जो लैंग्वेज का लेवल होता है एकेडमिक्स के लिए। एकेडमिक्स का मतलब है नाइन्थ एंड टेंथ तक, ठीक है। स्टार्टिंग जब से लैंग्वेज की होती है स्कूल में, अभी क्या है कि प्राइवेट स्कूल्स हैं उनमें तो लैंग्वेज स्टार्ट हो जाती है from the very first class, ठीक है। गवर्नमेंट स्कूल्स हैं कुछ जगह, वहाँ अभी सिक्स्थ में स्टार्ट होती है, कहीं थर्ड में स्टार्ट होती है मुझे लगता है लैंग्वेज, इंग्लिश लैंग्वेज। और बिहार के कई बार बच्चे बताते हैं कि वहाँ पे टेंथ में आती है या पता नहीं नाइन्थ में इंग्लिश आती है, खैर जो भी। तो जो भी हमारा सीनियर सेकेंडरी लेवल तक का लैंग्वेज का सिलेबस है इंग्लिश लैंग्वेज का, सबसे पहले हम उसे कवर करेंगे, ठीक है। जितनी जल्दी कर पाएंगे पहले हम उसको एक बार कवर करेंगे, क्योंकि जैसा हमने नोटिस किया है कि एलीट में भी काफ़ी काफ़ी कैंडिडेट्स हमारे ऐसे रहते हैं, काफ़ी कैंडिडेट्स ऐसे रहते हैं जिनको उस सिलेबस को भी एक बार रिवाइज करने की ज़रूरत होती है, ठीक है। तो जो एकेडमिक लेवल पर लैंग्वेज का सिलेबस है उसको भी एक बार समझना, उसको एक बार रिवाइज करना कुछ लोगों की ज़रूरत होती है, उसके बगैर फिर चीज़ें बेहतर नहीं हो पाती हैं, ठीक है। तो हम वो करेंगे और उसके बाद में फिर हम जो कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स के लिए, जैसे आप में से काफ़ी कैंडिडेट्स ऐसे हैं जो कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स के लिए इंग्लिश पढ़ाते होंगे, ठीक है, इसको ऐसे लिख देते हैं कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स, एकेडमिक एग्ज़ाम्स, ठीक है। तो काफ़ी बच्चे आप में से ऐसे होंगे जो एकेडमिक एग्जाम्स के लिए इंग्लिश पढ़ाते होंगे, सीबीएसई या स्टेट बोर्ड की जो होती है उसके बाद, ठीक है। और काफ़ी आप में से ऐसे कैंडिडेट्स हैं जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए इंग्लिश में डील करते हैं। उसके बाद में फिर हम जो प्रैक्टिकल लैंग्वेज यूजेस हैं, प्रैक्टिकल यूसेस ऑफ इंग्लिश, जो कि मतलब उनमें कहीं पे कवर नहीं हो पाते, फिर हम उनको डील करेंगे। तो इस तरीके से हमारा सिलेबस जो चलेगा, एकेडमिक से स्टार्ट करके कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स का सिलेबस, एकेडमिक काफ़ी कवर कर लेंगे तो कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में फिर हमें ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ेगी, ठीक है, जल्दी हो जाएगा, ये वाला पार्ट हमारा सबसे जल्दी हो जाएगा, ठीक है। और एकेडमिक थोड़ा टाइम लेगा और प्रैक्टिकल यूजेस चलता रहेगा जब तक चलेगा। उसके साथ ही साथ में मिसलिनियस में हम लोग कवर करेंगे, एक मिसलिनियस भी रहेगा इसका पार्ट। आ, एक मिनट बच्चों, मिसलिनियस पार्ट जो हमारा रहेगा ASEC ELITE के सिलेबस में उसमें टास्क एंड असाइनमेंट्स वगैरह रहेंगे, टास्क होंगे, असाइनमेंट्स होंगे, इस तरीके की चीज़ें जो कि आपके सोचने को, आपको सोचने के लिए मजबूर करेंगी, आपको मतलब मजबूर करेंगे कि आप थोड़ा सा रिसर्च करो, चीज़ों को खोजो, चीज़ों को ढूंढो, ठीक है। उसमें जो भी हमारी मदद की ज़रूरत रहेगी हम सारी मदद ही करेंगे आपकी। तो इस तरीके का ये हमारा सिलेबस रहने जा रहा है, हम ये चीज़ें पढ़ेंगे ऐसे। गुड इवनिंग बच्चों, सबको गुड इवनिंग, ठीक है। इस तरीके से हमारी क्लासें चलेंगे और बाकी जो भी डाउट्स वगैरह आपको रहेंगे, मैंने आप लोगों के साथ में अपना पर्सनल नंबर पहले भी शेयर किया था और फिर से, ठीक है, मैं आपको बता देता हूँ जिन बच्चों को नहीं पता है तो आगे से आप मुझे कांटेक्ट करेंगे। और ये मेरा पर्सनल नंबर है डबल नाइन डबल नाइन, मतलब वो जान गए कि I am a discipline and strict person, तो वो तो शांत हो गए। बट एक उनका जो लीडर था वो मतलब हार नहीं मानना चाह रहा था, उसको लग रहा था कि ऐसे कैसे, ठीक है। बाकी अपना नोटबुक निकाल के, पेन निकाल के अपना लिखना विखना उन्होंने शुरू कर दिया, बात करनी बंद कर दी। लीडर जो था वो नहीं अभी समझ पा रहा था। तो मैंने कोई क्वेश्चन लिखा, उसमें पता नहीं होली दिवाली का कुछ, मतलब मैंने एग्जाम्पल कोई लिखा होगा, उसमें होली या दिवाली वर्ड मैंने यूज किया होगा। तो द लीडर सेड, सर आपने ये इसमें दिवाली क्यों लिख दिया, अभी पहले तो होली आएगी तो पहले आपको होली लिखना चाहिए। तो मैं समझ गया ये दूसरे तरीके से सुधरेगा। मैंने कहा तुम उठो, क्लास से बाहर जाओ, क्योंकि अब तुम्हें तो पढ़ना नहीं है, ठीक है, जो बच्चे पढ़ने आए उन्हीं को पढ़ा लेता हूँ, ठीक है, क्योंकि सारे बच्चे तो मौज करने के लिए घर से नहीं आए, कुछ बच्चे गांव वगैरह से आए हैं, दूर से आए हैं, अपने किराया मतलब खर्च कर रहे हैं, पैसा खर्च कर रहे हैं, अपना समय इन्वेस्ट कर रहे हैं, मेहनत इन्वेस्ट कर रहे हैं, ठीक है। They are serious about their goals. मैं उनके लिए टीचर टीचिंग करता हूँ, ठीक है। आप सिंसियर नहीं लग रहे हो तो, और मतलब आप दूसरों को पढ़ने भी नहीं दे रहे हो, मुझे इससे कोई दिक्कत नहीं, आप पढ़ना नहीं चाहते बिल्कुल मत पढ़ो, ठीक है। आपकी लाइफ आप ही डिसाइड करो क्या करना है, ठीक है। बट दूसरों की लाइफ में इंटरफेयर नहीं कर सकते ना, जो पढ़ना चाहते हैं आप उनको डिस्टर्ब नहीं कर सकते। आप नहीं पढ़ना चाहते हो तो आप मत पढ़ो, शांत बैठे रहो, मुझे कोई दिक्कत नहीं, बात मत करो, बस शांत बैठे रहो। मैं नहीं पढ़ो मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं, आप बिल्कुल मत पढ़ो, ठीक है। आपका पैसा है, आपने फीस देनी है, आपका समय है, आपकी जिंदगी, तो डिसीजन भी आपका ही होना चाहिए कि आप इसे जिंदगी को किस रास्ते ले जाना चाहते हो, ठीक है। उसमें मैं आपको बताऊं, समझाऊं, जबरदस्ती करूं कि नहीं इस तरीके से जिंदगी जियो, ये मैं उतना पीछे नहीं पड़ता किसी का।
तो मैंने कहा इतनी देर में मैं ये समझ चुका हूँ कि ना तुम्हें पढ़ना है ना पढ़ने देना है, तो अब एक काम करो, जो पढ़ना चाहते हैं वो यहाँ रह जाएं, आप बाहर चले जाओ, क्योंकि पढ़ाने वाला मैं हूँ, मैं तो यहीं रहूँगा, तो आप बाहर जाओ। खैर वो समझ गया, बैठा रहा, नीचे सर कर लिया, ठीक है। मैंने कहा नहीं नहीं, ये तरकीब काम नहीं करेगी, क्लास छोड़नी ही पड़ेगी, मुझे मजबूर कर दिया है, अगर नहीं मजबूर किया होता तो अलग बात थी, लेकिन अब मजबूर कर दिया ना, you have to go, you have to leave the class, ठीक है। चला गया। <laughs> ठीक, चला गया। मैंने बाकी अपनी क्लास पढ़ाई, बाकी बच्चे सिंसियर थे, बाकी जो उसके दोस्त थे वो भी फिर पढ़ने लग गए अच्छे से। After the class was over, I went to the reception and I and then I went to the manager's office, the person who would run that institute, and he asked me how was the class, how were the students, and I told him everything, that students are good, they want to learn, they are eager to learn, they enjoyed the class, and there were a few students, they were not serious, some of them started taking interest in the class in a while, and there was one whom I had to force to leave the class. तो वो जो मैनेजर थे काफ़ी मैच्योर पर्सन थे, I really, I really regard him, मैं उनको आज भी बहुत रिगार्ड करता हूँ, बहुत रेस्पेक्ट करता हूँ। आर्मी पर्सनल की वैसे भी मैं बहुत रिगार्ड करता हूँ, ठीक है, आर्मी के लोग होते हैं उनकी मैं वैसे भी बड़ी मन से इज्जत करता हूँ, और वो तो इंसान वैसे भी बहुत भले थे, ठीक है, तो मैं आज भी उनका बड़ा रिगार्ड करता हूँ। उन्होंने मुझसे एक बात कही, ठीक है, उन्होंने मुझसे कहा कि सर एक चीज़ बताइए, ये जो बच्चे क्लास में आए हैं जिन्होंने फ़ीस दी है, या मान लो किसी ने नहीं भी फीस दी है, डेमो के लिए भी आया हुआ है, तो हम ये तो मान के चल सकते हैं कि उसके मन में कहीं पर कोई इच्छा सीखने की है, मतलब he has a desire to learn, ठीक है, that's why he has come to the centre, that's why he is taking demo classes, that's why he has paid the fees, ठीक है। बट उसको ये नहीं पता कि पढ़ा कैसे जाता है, उसको ये नहीं पता कि केवल क्वेश्चंस लिख लेने से, क्वेश्चंस देख लेने से, क्वेश्चंस सुन लेने से पढ़ाई नहीं हो जाती है, हम नहीं सीख जाते हैं, हम सीखते हैं खुद को बदलने से। हमें अपना बिहेवियर, अपनी सोच, अपनी अप्रोच बदलनी पड़ती है। सीखने का मतलब खुद के अंदर बदलाव करना है। तो कुछ बच्चे होते हैं वो इतने मैच्योर या इतने सिंसियर या इतने मोटिवेटेड नहीं होते हैं, ठीक है, वो खुद को बदलना नहीं चाहते, वो मौजी हैं तो मौजी ही रह के पढ़ाई करना चाहते हैं। तो ये काम है कि टीचर को कि आप अपना कंटेंट पढ़ाइए, आप अपना सिलेबस पढ़ाइए, साथ ही साथ में उसको इस चीज के लिए सुधारिए भी, ठीक है। तो मैंने कहा वो तो किसी को पढ़ाने नहीं दे रहा था, वो बार बार क्लास को डिस्टर्ब कर रहा था, ठीक है।
मैंने कंपटीशन के लिए कुछ ही महीने पहले पढ़ाना भी शुरू किया था, जब मैं सर के यहाँ पढ़ाने गया तो, ठीक है। तो मुझे कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स का ज़्यादा मतलब कॉम्पिटिटिव सिलेबस सिलेबस तो क्लियर ही था, लैंग्वेज का तो कोई ज़्यादा सिलेबस ही वेरी नहीं करता, अप्रोच थोड़ी डिफरेंट हो जाती है कॉम्पिटिशन के लिए। तो बच्चों को कैसे डील करना है इसका मुझे कुछ ज़्यादा नहीं आइडिया था, क्योंकि कुछ ही महीने हुए थे तभी मैंने पढ़ाना शुरू किया था, तभी मैं बवाना चला गया था, ठीक है, पढ़ाने सर के यहाँ। तो उन्होंने बताया कि अगर बच्चा नहीं मान रहा ना, आप उसको डराओ, धमकाओ, ललचाओ, ठीक है। फिर भी नहीं माने, वो तो आर्मी पर्सनल थे, स्ट्रिक्ट पर थे, मेरे से भी ज़्यादा स्ट्रिक्ट थे। उन्होंने कहा आप मुझे बुला लो, मैं देखता हूँ कौन नहीं पढ़ेगा। लेकिन ना हमें क्लास से नहीं हरा बच्चे को निकालना है, क्योंकि क्लास से निकालने से क्या होता है कि when you expel some student, तो होता क्या है कि दोनों लोगों का पर्पस डिफीट हो गया। वो सीखने आया था, आप सिखाने आए थे, भाई स्टूडेंट आया, टीचर आया, तो वहाँ पे उनका पर्पस क्या है, सीखना सिखाना। तो टीचर सिखाने के लिए आया, बच्चा सीखने के लिए आया, आपने बच्चों को क्लास से बाहर कर दिया। अब क्या वो सीखेगा, क्या आप उसे सिखाओगे? तो दोनों का ही पर्पस डिफीट हो गया। उस बच्चे को आप नहीं सिखा पा रहे हो, वो बच्चा नहीं सीख पा रहा है, तो उसको क्लास में ही रखना था। फिर कोई भी तरीका यूज करना पड़ता। फिर मैं समझ गया, ठीक, मैंने कहा नहीं, ठीक। फिर मैंने लिहाज करना छोड़ दिया बच्चों का। जो बच्चा शरारत करता था मैं उसको खींचता था, बहुत अच्छे से खींचता था, ठीक है, भाई पढ़ाई कर ले, मैं कोई लिहाज विहाज नहीं करता, ठीक है, अच्छा पढ़ेगा, सीख जाएगा, तेरी जॉब लग जाएगी, तो बाद में खुद मेरी वाहवाही करता घूमेगा, नहीं भी करेगा वाहवाही, कम से कम मन से मानेगा कि मैं सही था अपनी जगह और तुम गलत थे, बाद में सुधर गया। हालाँकि एक बार मुझे एक बच्चे को और भी बाहर करना पड़ा। <laughs> वो बच्चा बहुत ज्यादा ही था, टू मच ही था। अपने इंस्टीट्यूट में मैंने कभी नहीं किया, अपने इंस्टीट्यूट में तो कोई तुक ही नहीं बनता, आप अपने सेंटर चलाओगे, खुद ही बच्चों को बाहर निकाल दोगे तो कोई तुक ही नहीं बनता, ठीक है। अपने यहाँ कभी ऐसा नहीं किया। और एक दूसरा इंस्टीट्यूट था मुखर्जी नगर में, वहाँ मैं पढ़ाया करता था, वहाँ एक बार मैंने ऐसा और किया, मतलब दो बार मैंने अपनी लाइफ में ऐसा किया। तो अनरूली बच्चे सब जगह। अब रह गई बात कि हम इनको हैंडल कैसे करें, ये बात है। तो इनको हैंडल करने के लिए देखिए क्या होता है कि मुझे लगता है कि आप अपना पहले से पैटर्न बना के रखिए कि मेरा ये पैटर्न है पढ़ाने का, मैं इस तरीके से पढ़ाता हूँ, ठीक है। And you let your students know it. आप अपने स्टूडेंट्स को जान लेने दीजिए, उनको बता दीजिए, जता दीजिए पहले से कि भैया ये मेरी अप्रोच है, मुझे हँसी मजाक पसंद है या नहीं पसंद है, और पसंद है तो किस लेवल तक पसंद है, ठीक है। मैं खुद टू द पॉइंट बात करूँगा या नहीं करूँगा, ये पहले से बच्चों को बता दीजिए। तो अगर आप चाहते हो कि आपके बच्चे क्लास में अनरूली ना हो, तो आपको उनको ये महसूस करवाना होगा कि आप उस टाइप के टीचर नहीं हो, आपका वो टीचिंग स्टाइल नहीं है। You are very sincere and dedicated about the job that you are doing. ठीक है, पढ़ो या नहीं पढ़ो, पढ़ाओ या नहीं पढ़ाओ, बस यही ऑप्शन है। क्लास होगी तो शऊर से होगी, नहीं तो छुट्टी करो, घर जाओ, कचरा नहीं। ये नहीं कि क्लास में बर्थडे कट मन रहा है, क्लास में गीत गाए जा रहे हैं, क्लास में ही नारेबाजी हो रही है, ये सब नहीं। तो आपको नहीं कि अपना डिकोरम सेट करना होता है, एक रीति नीति बनानी होती है कि भाई ये हमारी रीति नीति है हमारे सेंटर की, ठीक है। तो आप अगर अपने हिसाब से ऐसा करेंगे, अपना सेंटर है खुद का, तब तो इजीली ये मैनेजेबल होता है। अब मान लीजिए आप दूसरे के यहाँ पढ़ा रहे हैं तो कई बार समस्या हो जाती है, ठीक है। लेकिन ओवर द टाइम जब आप किसी इंस्टीट्यूट में कुछ महीने पढ़ा लेते हो, दो चार छह महीने आप पुराने हो जाते हो, तो मुझे लगता है आपको ऐसा एक मौका होता है कि आप बच्चों के माइंड पे एक ऐसा इंप्रेशन छोड़ पाओ। दो चीजें होती हैं जिनसे आप बच्चों को कंट्रोल करते हो। एक, आप जिस सब्जेक्ट को पढ़ा रहे हो उसको लेकर आपके अप्रोच, आपकी कंटेंट, आपके डिलीवरी की आपकी टीचिंग कितनी एफर्टलेस है। अगर आपकी टीचिंग एफर्टलेस है, ठीक है, आपका कंटेंट अच्छा है, तो you can influence students easily, आप स्टूडेंट्स को इजीली इन्फ्लुएंस कर सकते हैं। And the other thing, I said two things, there are two things, ठीक। एक तो आपका कंटेंट, सब्जेक्ट कंटेंट जो आप पढ़ाते हो, ठीक है, आप क्या पढ़ाते हो, किस तरीके से पढ़ाते हो, कैसे पढ़ाते हो, उसका लेवल क्या है, ठीक है, जो बच्चा आपको हल्के में ना ले पाए, एक तरीका, एक चीज। दूसरी चीज है, कहूं या छोड़ दूं, I am looking for some soft word, मैं किसी सॉफ्ट वर्ड को सर्च कर रहा हूं, कोई मिल जाए तो। दूसरा है आप खुद, आपके विचार, आपकी बोलचाल, आपका व्यवहार, मतलब मैं ये सारे वर्ड्स कैरेक्टर वर्ड की जगह पे यूज कर रहा हूं, बस आप ये समझ लो, मैं यूज नहीं करना चाहता था इस वर्ड को, बट मुझे करना पड़ गया, ठीक है। तो आपका जो अपना खुद का चरित्र है, मैं बच्चों की यहाँ पे गलती नहीं दूंगा, बच्चे ऐसे ही भैया आज के टाइम में, और इससे भी आगे के हैं, दुनिया बहुत आगे चली गई। आप न्यूज़पेपर्स में पढ़ो, टीचर को गोली मार दी बच्चे ने, ठीक है, टीचर का पीछा करा बाइक से बच्चों ने। बच्चे तो आजकल के टाइम में उद्यमी हैं, सारे नहीं हैं, सारे सबको नहीं देखना उसने जैसे, सारे नहीं हैं, लेकिन कुछ हैं तो वो परम है, ठीक है। तो अब ये है कि आपके पास दो ही चीजें हैं जिन you can resort to Two things only to handle such kind of situations. एक, आप अपने सब्जेक्ट पे मेहनत कीजिए, रिसर्च कीजिए, अपने कंटेंट को अच्छा बनाइए जिससे आप बच्चे को इन्फ्लुएंस कर पाएँ, ठीक है, कि आपकी कोई मतलब वीकनेस ना हो जिसको बच्चा पकड़ ले, ना आप जो पढ़ाते हो उसमें और ना आपके व्यवहार में, बोली भाषा में, पहनावे में, कैरेक्टर में, जो मैं कहना चाह रहा हूँ। तो बच्चा उससे भी प्रभावित होता है। दो चीज़ों से ही बच्चा जो आपका स्टूडेंट है वो आपसे दो ही चीज़ों से प्रभावित होगा, दो ही चीज़ों के प्रभाव से आप उसको कंट्रोल में कर सकते हो, बाकी कोई तीसरी तरकीब काम करती नहीं है। तीसरी कोई भी तरकीब आप काम करोगे तो बैकफायर करेगी, कोई भी तरकीब आप यूज करो, कोई भी, मैंने कहा, ठीक है। तो ये मेरा अपना एक्सपीरियंस है फिलहाल में, मेरा अपना अनुभव है इतने साल पढ़ाने का, मुझे ये समझ में आया कि there are only two things, ठीक है, आपके दो ही वेपन्स हैं, दो ही हथियार हैं आपके पास, ठीक है, जिससे आप अपने ओपोनेंट को, ओपोनेंट का मतलब अनरूली स्टूडेंट है, ठीक है, जिसको आप कंट्रोल कर सकते हो। The subject that you teach, the content, the way of teaching and the way of living, आपका जीवन जीने का तरीका, बस इसी से फर्क पड़ता है, बाकी किसी से फर्क नहीं पड़ता। आप में से जो बच्चे मेरे से ऑफलाइन बैच में पढ़े हों, ऑनलाइन में भी जो पढ़े हैं वो जानते हैं बात, ठीक है, मेरी क्लासेस में, ठीक है, कुछ चीजें मतलब हार्ड एंड फास्ट हैं। We don't talk about politics, we don't talk about casteism, we don't talk about religions. हम जाति, धर्म और राजनीति की बात क्लास में करते नहीं हैं। ऐसा नहीं कि मेरा कोई धर्म नहीं है, मैं बिना धर्म का इंसान हूं, नहीं नहीं नहीं, है भाई मेरा धर्म, ठीक है, और जो मेरे से बन पाता है मैं कर पाता हूँ, वो मैं कर्म कांड, कर्म कांड तो नहीं करता मैं, ठीक है, अ, वैसा विचार ही नहीं है, बट जो भी अपनी मतलब होती हैं चीजें मैं वो करता हूँ, ठीक है। ये लो शट डाउन हो गया, चलो कोई नहीं, इसको मैं ऑन कर लूंगा। तो मेनली है क्या कि आपने, आप में से ज्यादातर बच्चे जो मुझसे ऑनलाइन या ऑफलाइन पढ़े हैं वो इस बात को जानते होंगे, ठीक है, कि मेरी क्लासेस में जाति, धर्म और राजनीति, इन तीन मुद्दों की बात हम कभी नहीं करते, ना कोई बच्चा करेगा ना मैं करूंगा। हल्का फुल्का मजाक भी मैं अवॉइड ही करता हूं, नहीं करता, हम करते नहीं हम, क्योंकि वो एक बार आप एक सिरा पकड़ा दोगे ना तो फिर वो कहानी कहां तक जाएगी किसी को नहीं पता है। एक बम की पूरी लड़ी है, आप पहले बम को बस चिंगारी दे दो, फिर उसके बाद वो लड़ी कहां तक फूटती हुई जाएगी किसी को नहीं पता होता। तो आपको खुद ना उन चीजों को लेकर पहले आपको खुद बड़ा मतलब डिसिप्लिन रहना पड़ता है, आपको खुद डिसाइड करना पड़ता है कि क्या चीजें मतलब कियोस्क क्रिएट कर सकती हैं, आप उनकी बातें मत करो, ठीक है। हम देखते हैं टीचर कई बार बड़ी मतलब हल्की बातें बच्चों के सामने करते हैं, बड़ी फूहड़ता वाली बातें करते हैं, ठीक है, बेमतलब ऐसे मुद्दों पे बात करते हैं जो कि राजनीतिक होते हैं, ठीक है, धार्मिक होते हैं या जातीय होते हैं। क्या मसला है भैया? अब या फिर कई बार होता है बच्चे को बड़ा सगा बनने के लिए, कई बार टीचर्स जो होते हैं बच्चों को काफी क्लोज बनने के लिए, सगा बनने के लिए बच्चों के साथ में यार, दोस्त, भाई, मतलब भाई तो चलो तब भी ठीक समझ में आता है, ठीक है, इस तरीके के शब्द यूज करते हैं। आप क्यों करोगे? एक टीचर और स्टूडेंट का रिलेशन एनफ होता है, इसके बाद किसी और रिलेशन की जरूरत नहीं होती है। मैं टीचर, आप स्टूडेंट, अगर हम अपने रिलेशन की मर्यादा को समझ पाएं और निभा पाएं तो इसमें अब हमें कोई तीसरे रिलेशन को डालने की जरूरत ही नहीं है, कोई मिक्सर बनाने की जरूरत ही नहीं है। स्टूडेंट और टीचर का जो रिलेशन होता है ना, वो इतना प्योर रिलेशन है, ठीक है। अगर हम उसकी गरिमा रख पाए, उसकी मर्यादा में रह पाए, तो फिर हमें कोई भाई बहन बनने की और कोई दोस्त बनने की और कोई पिता और बेटा बनने की कोई जरूरत ही नहीं है। इन रिश्तों की कोई जरूरत नहीं है, सब रिश्ते बड़े हल्के पड़ जाते हैं। टीचर और स्टूडेंट का रिलेशन इतना ग्रेविटी वाला रिलेशन है कि उसके आगे इन रिलेशंस की कोई बिसात नहीं है, किसी भी रिलेशन की नहीं है, चाहे वो दोस्ती का हो चाहे भाई भाई का हो, किसी की जरूरत नहीं है, ठीक है। टीचर और स्टूडेंट का जो बॉन्ड है, टीचर और स्टूडेंट का जो रिलेशन है, ठीक है, उसके आगे कोई चीज हल्की थोड़ी है, उसके बाद में किसी चीज की जरूरत ही नहीं पड़ती। अब उस रिलेशन को तो मेंटेन कर पाओ, आपको भाई दोस्त बनने की कोई जरूरत नहीं पड़ती, कोई जरूरत ही नहीं है, मेरा ये मानना है। सो <laughs> ये जो क्वेश्चन आपने पूछ दिया, इस पर मुझे लगता है मैं ज्यादा ही बात कर गया। There are only two weapons, आप उनको अपना शार्प कीजिए, उन वेपन्स को शार्प रखिए, हर समय उन पर धार लगाते रहिए हमेशा, ठीक है। और वही दो वेपन्स हैं जो आपको बचा सकते हैं ऐसी परिस्थिति में, आपकी सुरक्षा कर सकते हैं। तीसरा कोई भी वेपन, कोई भी मैं कह रहा हूं और मैं इस शब्द को जानबूझ के यूज कर रहा हूं, एनी अदर वेपन केवल बैकफायर करेगा, आपकी प्रोटेक्शन नहीं करेगा, ठीक है। तो आप इनको कैसे करते हो, अपने वेपन्स को कैसे शार्प करते हो? वे ऑफ टीचिंग, कंटेंट भी उसमें शामिल है, your teaching and your living, दो ही चीजें भैया जिन पे काम करो, आपका जीवन और आपका शिक्षण। शिक्षण का मतलब टीचिंग, जीवन का मतलब लिविंग, ठीक। तो इन दो वेपन्स के मदद से आप किसी भी कठिन से कठिन परिस्थिति को मैनेज कर सकते हो। हो सकता है कोई परिस्थिति आप तुरंत मैनेज ना कर पाओ, बट ओवर द टाइम आप कर लोगे। लास्ट में आप सत्यमेव जयते वाली कहानी हो जाएगी, मतलब विजय आपकी होगी, आप जो चाहते हो उसमें सफल होगे। लेकिन आपको बस इन्हीं दो चीजों का सहारा लेना है, your teaching and your living, and there is no other way. और कोई तरीका थोड़ी, कोई जादू मंत्र, कोई कोई ताबीज, <laughs> कोई ताबीज, कोई जादू मंत्र, आ, कोई काउंसलिंग, ये चीजें काम ही नहीं करती। टीचिंग एंड लिविंग, अपनी लिविंग के थ्रू आप प्रभावित कर सकते हो अपने स्टूडेंट्स को, बदलाव ला सकते हो उनके अंदर। और टीचिंग, इसके अलावा कोई तरकीब नहीं है। तो इनको शार्प करते रहिए अपने जीवन को, अपने जीवन जीने के ढंग को, ठीक है। ऐसा कीजिए कि लोग आपसे प्रभावित हों। अब गुरुजी खुद ही गुटखा खाएंगे, बिगरेट, बीड़ी सिगरेट करेंगे, ठीक है, गुरुजी खुद ही अपशब्द यूज करेंगे। दिल्ली में तो कुछ गालियां बहुत फेमस हैं, ठीक है, टीचर से यूज कर लेते हैं, मैं देखता हूँ, अरे भाई, अरे भाई क्या कह रहा है तू, ठीक है, ठीक है, मान लो हम गांव देहात से हैं, बहुत हमारे सोफिस्टिकेटेड वर्ड्स नहीं होते हैं, लेकिन एक लिमिट के आगे तो हम नहीं जाते ना, कभी नहीं जाते। बात समझ में आ रही है? तो टीचर ही बेहुदी बात करेंगे, हल्की बात करेंगे। एक ऑनलाइन पढ़ाने में आप लोगों ने देखा होगा एक शायरी का बड़ा ट्रेंड आ गया है, टीचर आएगा शायरी सुनाएगा, ठीक है। अब शायरी सुनाओगे फिर चाहोगे कि बच्चा आपके कंट्रोल में रहे, तो भाई देखो ये तो मतलब आप आग लगा के सोच रहे हो कि गर्मी ना लगे, आग लगाओगे तो उसकी तपिश तो सहनी पड़ेगी, ठीक है। तो अपनी लिविंग और अपनी टीचिंग को चमकाइए, उनको इतना प्रभावशाली बनाइए अपनी टीचिंग को और अपनी लिविंग को, बच्चे कंट्रोल में आएंगे। और एक दो ना भी आए तो क्या करोगे भैया, हमें इन्हीं लोगों के बीच में रह के पढ़ाना है, ठीक है, हमें इन्हीं लोगों के बीच में रहना है और ऐसे लोग हमारे समाज की सच्चाई हैं, ये रियलिटी है, हम इनको अवॉइड नहीं कर सकते और हम इनसे बच भी नहीं सकते, ये कहीं ना कहीं आके हमसे टकराएंगे, ठीक है। तो हमें ये मान लेना कि भाई ये सच्चाई है, समाज में ऐसे भी लोग हैं, आते रहते हैं, टकराते रहते हैं, चलो आगे बढ़ते रहो, यही जीवन है, क्या करोगे, ठीक है। तो जिनको आप बदल पाओगे अपनी टीचिंग और लिविंग से बदल लेना, नहीं बदल पाओगे उनको लेके ज्यादा सेंटी मत होना। अगर आपको ये रहे कि नहीं आप ठीक हो, आप अपनी जगह पे सही हो, आपने कोई ऐसा मतलब वजह नहीं दी है बच्चे को ये करने के लिए, ठीक है, अपनी तरफ से आपने फुल प्रूफ तैयारी कर रखी है, तो ठीक है, ऐसे लोग टकराते रहते हैं भाई, इनका कोई इलाज नहीं है। दुनिया में ऐसे बिखरे पड़े हैं लोग, यहाँ वहां टकराते रहेंगे, तो बस टकराते रहेंगे, मान लेना कि ये that is the reality of our society, हमारे सोसाइटी यही रियलिटी है, इसी को बदलने के लिए हम टीचर बने, कमाने के लिए भी टीचर बने, ठीक है। मैं हमेशा कहता हूं कि मुझे पढ़ाना पसंद नहीं है उतना ज्यादा जितना पढ़ना पसंद है। मुझे पढ़ना ज्यादा पसंद है, पढ़ाना उतना नहीं पसंद है, बट मैं पढ़ाता हूं ज्यादा, पढ़ता हूं कम। जो मुझे पसंद है वो काम मैं कम करता हूं, जो नहीं पसंद है वो ज्यादा करता हूं। वजह क्या, मैं नहीं बोलूंगा, लेकिन आप जानते हो वजह क्या, ठीक है। तो हम टीचर बने कमाने के लिए, पहली बात तो यही है, बाकी सारी बातें दूसरी हैं। उसके बाद में हम जब टीचर बन ही गए, भले ही कमाने के लिए टीचर बन गए, तो जो टीचर से एक्सपेक्टेड होता है अब हमें वो भी करना है। पढ़ाने के साथ साथ में बच्चों की सोच, उनके व्यवहार, उनके उसमें भी बदलाव लाना है, क्योंकि वो सिटीजन है हमारे देश के, हमें उनको अच्छा इंसान भी बनाना है, जितना बना पाए अपने स्तर से। बात समझ में आ रही है? तो ये कुछ बातें हैं, इनका अगर आप ध्यान रखेंगे तो ठीक है, कट जाएगा समय अच्छे से।
बाकी देखो कोई जादू मंत्र तो है नहीं। बाकी कोई डायलॉग बाजी मैं आपको बता दूं कि ये डायलॉग मार देना बच्चा कंट्रोल में जाएगा, कोई तीसरी चीज नहीं। Living and teaching only two things, कोई तीसरी चीज काम नहीं करेगी, केवल नुकसान करेगी। कोई भी तीसरी चीज आप तरकीब, कोई भी तीसरी तरकीब यूज करोगे कि लाओ बच्चा का बहुत दोस्ती बन जाए, हितैषी बन जाए, इसको भाई बोलने लग जाए, इसको यार बोलने लग जाए, इसको लाओ शायरी सुनाने लग जाए, ठीक है, ये जो चाहता है लाओ वही करने लग जाए, नहीं, बैकफायर करेगा, पक्का बैकफायर, डेफिनेटली बैकफायर करेगा। ये दो चीजें काम ना करें एक बार समझ में आता है, ये मैं मान सकता हूँ ये दो चीजें काम नहीं करेंगी, ठीक है, लेकिन तीसरी चीज काम कर जाए मैं कभी नहीं मान सकता, वो पक्का बैकफायर ही करेगी, डैमेज ही करेगी, डैमेज कंट्रोल कभी नहीं कर सकती। तो ये आपके क्वेश्चन का आंसर था आसित। आपको इसमें से कितनी बातें समझ में आई, कितनी मैं समझा पाया, ठीक है, देखते हैं, नहीं कोई बात समझ में आई हो, कुछ रह गई हो तो आप मुझे, you can contact me, WhatsApp number, आप मुझे व्हाट्सएप पे कांटेक्ट कर सकते हैं। बाकी आपके क्वेश्चन का रिस्पॉन्स मेरे पास यही था, सिंसियर यही था, ठीक। चलो एक बच्चे का और क्वेश्चन था, हालांकि मैंने कहा था मैं सिलेबस इस क्लास में नहीं स्टार्ट करूंगा, अगले क्लास में स्टार्ट करूंगा, लेकिन पूछने वाले ने पूछ दिया, ठीक है। अब ये समाज की सच्चाई है, जैसे मैं आपको बता रहा था, यही हमारे समाज की सच्चाई है, बच नहीं सकते हम इससे, ये टकराते रहेंगे, <laughs> ठीक है। तो भाई इन्होंने पूछा क्या हम परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस टेंसेस की वॉइस चेंज कर सकते हैं? तो आंसर है कि अगर वर्ब ट्रांजिटिव है तो आप बिल्कुल कर सकते हो, ठीक है। ये वाला है, देखो आपकी डाउट क्लासेस बीच बीच में रहा करेंगी, उन डाउट क्लासेस में आपको ये चीजें और ये बातें पूछनी है आपको सारे, ठीक है। हाँ, बीच बीच में डाउट क्लासेस रहा करेंगे, बाकी चले इतना रहेगा सिलेबस और ये मिसलिनियस टाइप के आपके क्वेश्चंस रहेंगे, ये आप मुझसे या तो व्हाट्सएप पे पूछोगे या डेडिकेटेड डाउट क्लास रहेंगे उनमें पूछोगे, ठीक है। आगे से ऐसा आपने कर लेना। नमस्ते भैया आनंद जी, नमस्ते, आ गए, बहुत लेट हाजिरी लगाई तुमने, 9 बजे की क्लास थी, 10 बजे आ रहे हो क्लास में। हम्म, they have been, they have been chasing us since 3 p.m. ठीक है, now change the voice, चलो वॉइस चेंज करो इसका, सारे लोग करेंगे।
बाकी मतलब कोई भी ऐसा क्वेश्चन आप पूछना चाहते हो कोर्स से रिलेटेड, ठीक है, और मतलब सिलेबस तो अगली क्लास में ही स्टार्ट करेंगे, ये तो बच्चे ने पूछ लिया, चलो हल्का क्वेश्चन है तो मैं डिस्कस कर लेता हूँ, ठीक है। बाकी अगली क्लास से ही प्रॉपर सिलेबस आपका स्टार्ट होगा, वेंसडे से, ग्यारह तारीख से, अच्छा दिन होता है ग्यारह, ठीक। हाँ ये देखो, they have been chasing us since three P M, तीन बजे से हमारा पीछा कर रहे हैं। वॉइस सेंस करो। I am from Andhra Pradesh, please use simple Hindi. Okay, I want to teach competitive students, but at present I am teaching primary student. What should I do? Okay. Good evening. There is a limit on typing. Okay, okay, we will get it corrected. हम इसको सही करवाते हैं। No, classes will be on Mondays, Wednesdays and Fridays only. MWF. It can't be changed. Actually, it can be changed here. Yeah. Even the word impossible says I am possible. नहीं, ये मोटिवेशन कोट कहीं नहीं पड़ा। Even the word impossible says I am possible. <laughs> और एक देयर इज ए कैंडिडेट, ठीक है, आप लोगों का एक साथी है और ये साथी आप लोगों का कह रहा है इट कैंट बी चेंज्ड। वो किस बात है, ये पिटेगा असल में, इसको सुधारना है, ठीक है। हाँ, तो even the word impossible says I am possible. <laughs> ये मोटिवेशनल कोट्स होते हैं ना, कोट्स में लिखा होता है कई बार, even the word impossible says I am possible. चलो देखो, चेंज करेंगे तो होगा क्या, ये जो अस है इसको हम सब्जेक्ट बनाएंगे, वी हैव बीन, ये दोनों ऑक्सिलरी है, ये भी ऑक्सिलरी है, ये भी ऑक्सिलरी है, ठीक है, तो इनको हम ऐसे ही ऑक्सिलरी लिख ही रहने देंगे। अब हमें पता ही है जो हमारी मेन वर्ब है, ठीक, कोई भी वर्ब जब आईएनजी फॉर्म में होती है और हम उसका वॉइस चेंज करते हैं तो उसकी पैसिव फॉर्म ये हो जाती है, बीइंग प्लस थर्ड फॉर्म, ठीक। तो चेजिंग का पैसिव बनाएंगे तो बीइंग चेज्ड हो जाएगा।
ठीक, चलो। बट ये जो स्ट्रक्चर होता है ना, ये बड़ा ऑकवर्ड है। हम्म, नहीं हैव बीन नहीं लिखना है, we have been being chased since 3 PM। आ, एक बुक है, इंग्लिश की बुक आती है, क्या नाम है, कौन सा पब्लिकेशन है, बड़ा फेमस पब्लिकेशन, हाँ लूसेंट, लूसेंट की बुक आती है, ठीक है। तो जो लूसेंट की इंग्लिश की बुक्स है ना, उन्होंने, उसमें उन्होंने चेंज कर दिया, उन्होंने बता दिया कि इसका भी चेंज कर देते हैं इसे। ये बच्चे आप पूछ रहे हो तो मैं आपको बता रहा हूँ, बच्चा पूछेगा तो मैं मना कर दूँगा, मैं बातें नहीं करूँगा, मैं कहूँगा नहीं छोड़ो, ठीक। होता क्या है कि हम आउट ऑफ क्यूरियोसिटी, बच्चे की क्यूरियोसिटी को शांत करने के लिए ना कई बार कुछ भी बताने पढ़ाने लग जाते हैं, फिर हम ये नहीं समझते कि वो हमारे बच्चे के लिए नुकसानदायक हो जाता है। ओवर द टाइम बच्चा कंफ्यूज होता है, ठीक है। तो अगर कोई मेरे से स्टूडेंट पूछे, मतलब आप तो एलीट बैच में हो तो आपके साथ मैं बातें डिस्कस कर रहा हूँ, अदरवाइज आई डोंट डिस्कस, ठीक है, इनका कोई तुक नहीं बनता। तो अभी क्या है कि इसका चेंज तो हो ही जाता है, ये इसका पैसिव भी लिखा हुआ है आपके सामने, we have been being chased by them, अच्छा बाय देम नहीं लिखा कहीं पे, एक मिनट बाय देम भी लिख देता हूँ, we have been being chased by them since 3 PM। तो ये पैसिव ही है और क्या, ये उसी का पैसिव है, बट ये बड़ा ऑकवर्ड स्ट्रक्चर है बोलने में भी लिखने में भी, तो इसको डेलिबरेटली अवॉइड ही किया जाता है इंग्लिश में, ठीक है, कि परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस टेंसेस में लिखे गए वर्ब्स जो होती हैं उनका वॉइस हम चेंज ही नहीं करते, उनको एक्टिव में ही यूज करते हैं। एक चीज हो गई। दूसरी चीज हमें पता है जो एक्टिव वर्ब्स होती हैं अब पैसिव वर्ब्स होती हैं। जल्दी से एक बार सारे बच्चे बताएँ कि हम किसी वर्ब को एक्टिव वॉइस में या पैसिव वॉइस में क्यों यूज करते हैं, क्या वजह होती है कि किसी वर्ब को हम एक्टिव वॉइस में लिखते हैं किसी को, हालाँकि ये बेतुकी बातें हैं, हमें डिस्कस नहीं करनी है, ठीक है, बट चलो आज पहली क्लास है, बच्चे का हमें लगता है पहले हाँ क्वेश्चन भी था तो एक बार देख लेते हैं। Are you reading my SMS? हाँ बिल्कुल। किसी वर्ब को हम एक्टिव या पैसिव फॉर्म में क्यों लिखते हैं? इजी क्वेश्चन है, कोई भी बच्चा बता देगा, जल्दी से बताओ। थोड़ा सा डिले रहता है कमेंट्स का यहाँ पे, इसका कोई तकनीक और अगर निकल आए ना तो बहुत अच्छा हो जाए अपना। For describing who is doer और who is object, very good. Others, बाकी लोग भी ट्राई करें। हम्म, When doer is unknown और doer is obvious we use a passive. हाँ बिल्कुल ऐसे ही है। देखो हालाँकि आप लोगों के साथ ऐसी दिक्कत नहीं होगी, बट कई बार ना बच्चे मुझसे ये पूछते हैं कि ये बात जो आप बता रहे हो हम इसे क्यों माने। <laughs> जैसे मैंने कोई कॉन्सेप्ट पढ़ा दिया यूट्यूब, यूट्यूब पे मैं ऐसे कॉन्सेप्ट पढ़ा देता हूँ कई बार, ठीक है। तो जो मतलब, मतलब काफ़ी बच्चे पढ़ रहे होते हैं बुक्स वगैरह में, तो उससे उनको हटके लगता है थोड़ा सा। कई बार उन्हें लगता है कि मैं जो उन्होंने पढ़ा या जानते हैं या जो बुक में किसी में उन्होंने पढ़ा वो उसको कंट्रास्ट कर रहा है, ऐसा उन्हें लगता है, ठीक है। तो <laughs> काफ़ी होते हैं वो ये बोल देते हैं कि हम आपकी बात क्यों माने। मेरे पास आते रहते हैं मैसेज ऐसे, जो बच्चों के साथ मैं नंबर नहीं शेयर करता हूँ WhatsApp वाला डबल नाइन ट्रिपल वन, उस पर ऐसे मैसेज आते रहते हैं। तो बच्चा सीधा ये पूछ देता है कि भाई हम आपकी बात क्यों माने, कोई प्रूफ दो हमें, ठीक है। ये कहीं बात लिखी है किसी बुक में लिखी है तो आप पहले हमें स्क्रीनशॉट दिखाओ, हमें बुक बताओ, हमें उसका पेज नंबर बताओ, ठीक है, नहीं तो हम क्यों माने आपकी बात कि आप जो कह रहे हो वो सही है, हम तो जो हमने पहले से पढ़ा रखा हम उसको क्यों ना सही माने। ऐसा कई बार बच्चे पूछते हैं।
मैं जवाब नहीं देता, इग्नोर कर देता हूँ, कमेंट देख देता हूँ और मतलब व्हाट्सएप मैसेज, मैसेज देख लेता हूँ, रिप्लाई नहीं करता। क्या कहाँ उलझना है, मेरे पास इतना टाइम थोड़ी कि मैं तुम्हें जस्टिफाई करता घूमूं, ठीक है। मैं आंसर बता दिया, यही बड़ी बात है। <laughs> अब तुम सोच रहे हो कि मैं उसको जस्टिफाई भी करूँ, एक्सप्लेन भी करूँ, तुम्हारे उसको लेकर कंसर्न भी सॉल्व करूँ, इतना मेरे पास टाइम कहाँ है, मैं दुनिया का बिजी इंसान आज, ठीक है। <laughs> तो मैं मैसेज देख लेता हूँ, इग्नोर कर देता हूँ, कहाँ उलझ जाएगा भैया, तुम्हारी जरूरत है ढूंढो जाके अपने आप, ठीक है। तुम्हें डिसाइड करना है ना सही गलत क्या है, मैं तो जानते हूँ सही गलत क्या है, मुझे तो कोई कंफ्यूजन ही नहीं है, I am quite clear with my approach, मैं तो अपनी अप्रोच को लेकर स्पष्ट हूँ, तो मुझे कंफ्यूजन ही नहीं, मैं क्यों उलझूं जाके तुम्हारे साथ सींग लड़ाऊं, ठीक है। तुम्हें कंफ्यूजन है, तुम नहीं समझ पा रहे हो कि ये सही है वो सही, तो तुम अपना ढूंढते घूमो, ठीक है। तो कई बार लोग ऐसा मतलब सोचते हैं कि भाई तुमने ये बात हमें बता दी है, हम मान भी लें तो इसका कोई प्रूफ दो कि बस तुमने कह दिया हम इसलिए मान लें, है ना। अब देखो प्रूफ की बात यह है कि आप कुछ अच्छी बुक्स वगैरह पढ़ेंगे तो अपने आप ही जान जाएंगे, एक चीज। और दूसरी चीज, एक English में इडियम होता है, एक English में इडियम होता है not to see the wood for the tree. कोई बच्चा मुझे एक बार इसका मीनिंग बताए, इस इडियम का क्या मतलब होता है, कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के हिसाब से इंपॉर्टेंट है, एक बार बताओ। मैं ये बातें आपको समझा देता हूँ, ये असल में क्या मसला है, मतलब मेरी जो अपनी समझ है वो मैं बता देता हूँ, बाकी तो असली में क्या होगा वो किसी को नहीं पता, ठीक है। Not to see the wood for the trees का मतलब क्या होता है, एक इडियम होता है, कोई बच्चा इसका मतलब बताएगा? फिर मैं आपको अपनी बात समझाता हूँ क्या है। अरे भाई तुम लोग एलीट बैच में हो, ये इडियम सीडियम के मीनिंग बता दिया करो जल्दी से, क्या कर रहे हो, हद ही हो गई भाई। I know that it takes time, समय लगता है कि वहां से यहां तक कमेंट को आने में, बट इतना भी नहीं लगता। ओ, अपडेट करवाना पड़ेगा ऐप भाई, मैसेज तो तुरंत आना चाहिए। पेड़ के बदले लकड़ी नहीं देखी जाए, तत, मार खाएगा भी, बेकार की बात करता है। अब मैंने कहा था written communication should be in English only.
रिटन कम्युनिकेशन English में ही होना चाहिए। बातचीत एक बार हिंदी में कर लो, समझ में आता है, ठीक है। एक बेचारा आंध्रा का बच्चा, वो कह रहा है सर सिंपल हिंदी यूज करो, ठीक है। <laughs> तो मैं बताता हूं, not to see the wood for the tree का मतलब होता है कि you get engaged और interested in details so much that you miss the main point, ठीक है। कि जो मेन सिचुएशन है, ब्रॉडर पर्सपेक्टिव है, उसको मिस कर देना, छोटी छोटी डिटेल्स में खो जाना, ये इसका मतलब होता है, ठीक है। हाँ, तो अब होता क्या है मैं आपको बताऊं, जैसे मैंने भी भगवत गीता पढ़ी, बहुत मन से पढ़ी, ठीक है। ओशो को पढ़ने के बाद में मेरे मस्तिष्क पे जो ज़्यादा प्रभाव किसी चीज़ ने किया जीवन में, वो भगवत गीता ही थी, मैं सही बताऊं आपको, ठीक है। तो मैंने ओशो को काफ़ी टाइम पढ़ा, काफ़ी पढ़ा ओशो को, ठीक है। ओशो के बाद में फिर मैंने श्रीमद् भगवत गीता को पढ़ा, बहुत मन से पढ़ा, ठीक है। उसके बाद रामचरितमानस को भी पढ़ा, वो भी बहुत मन से पढ़ा। बट मैंने अपनी शिक्षा ली, लोग अपनी अपनी शिक्षा लेते हैं, मैंने अपना काम की चीज निकाल ली उसमें से, ठीक है। और दुनियादारी की बातें बहुत सारी ऐसी, ठीक है। खैर ये बातें मैं क्यों बता रहा हूँ, अब देखो बहुत से लोग होते हैं ना, वो बहुत बारीकियों से चीजों को पकड़ते हैं। भगवत गीता के अध्याय इसमें श्लोक नंबर इसमें ये बोला भगवान ने, इन्होंने इनसे कहा, उन्होंने उनसे कहा, वो मुझे कुछ याद नहीं रहता। मैं टू द पॉइंट काम की बात पकड़ता हूँ, ठीक है, कि भाई इस फिलॉसफी में, इस दर्शन में ये गूढ़ बातें छिपी हुई हैं जो हमें समझकर अपनी जीवनचर्या में, अपनी जीवन शैली में लानी है, अपने मस्तिष्क में लानी है और इन पर विचार करना है और इस हिसाब से जीवन जीना है, इस हिसाब से वर्ल्ड के साथ में इंटरेक्ट करना है। मैं ये बातें पकड़ता हूं, ठीक है। अब वो श्री कृष्ण ने अर्जुन जी से कही, अर्जुन जी ने श्री कृष्ण जी से कही, ये मेरे लिए इंपॉर्टेंट नहीं है। वो उन्होंने किस अध्याय में कही, किस श्लोक में कही, किस पेज नंबर पे कही, वो भी मेरे लिए इंपॉर्टेंट नहीं है। मेरे लिए इंपॉर्टेंट ये कि क्या वहां से मुझे दर्शन मिला, क्या जीवन जीने का मुझे वहां से ढंग, शऊर, काम की चीज मिली जिसको मैं अपनी लाइफ में अप्लाई कर सकता हूं, ठीक है। दुनिया के साथ जो मेरा अपना इंटरेक्शन है उसमें वो बात मेरे काम आ सकती है। मैं बस वो पकड़ता हूं। डायरी लेके पढ़ता था, डायरी लेके पढ़ता था, ऑफ कोर्स बात है, मेन पॉइंट में लिख लेता था, बट मैं ये नहीं लिखता था कि अध्याय कौन सा है, पेज नंबर कौन सा है, किसने किससे कहा है, ये सब नाटकबाजी किनारे करो, उसमें कुछ नहीं रखा, वो बेकार की बात है, वो उनसे गुमान आता है, फिर घमंड आता है बेमतलब में, ठीक है। हमें तो श्लोक नंबर भी याद है, अध्याय नंबर भी याद है, बस समझ में आ रही है।
तो मैंने बहुत सी किताबें पढ़ी, एकेडमिक्स की तो बहुत ही सी पढ़ी, क्योंकि मैं पहले तो यूपी बोर्ड में पढ़ाता रहा तो वहाँ की सारी बुक्स पढ़ी, फिर यहाँ पे दिल्ली में भी सीबीएसई बोर्ड के लिए भी पढ़ाया डेढ़ दो साल, यहाँ की भी किताबें पढ़ी और कुछ इधर उधर की भी एक दो किताबें पढ़ ली इंग्लिश में, <laughs> ठीक है। लेकिन मैं ये याद नहीं रख पाता, मेरे से ज़्यादा मेरे स्टूडेंट्स हैं उनको इंग्लिश ऑथर्स के नाम याद है, पता नहीं कौन कौन से ऑथर्स के नाम बता देते हैं, कुछ कैम्ब्रिज पब्लिकेशन के ऑथर्स हैं, कुछ ऑक्सफोर्ड के ऑथर्स हैं, हमें याद ही नहीं, एक दो याद है, जे जे थॉमसन याद है, <laughs> माइकल स्वान याद है, ठीक है, और नेसफील्ड याद है, मतलब चार पांच ही होंगे जो मुझे याद है। हमारे स्टूडेंट्स को उनसे ज़्यादा याद है। हमारे लिए वो ऑथर का नाम इंपॉर्टेंट नहीं है, बुक किस पब्लिकेशन की वो भी इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है, बुक का टाइटल क्या है वो भी इंपॉर्टेंट नहीं है। कुछ मिला, 500 पेज की हजार बुक की पेज पढ़ी, बुक पढ़ी, कुछ ऐसा मिला जो मेरी सोच को प्रभावित करे, मेरी सोच को बदले, कुछ ऐसा मिला वो मेरे लिए इंपॉर्टेंट है। वो मैंने किसी रफ पे या किसी डायरी में कहीं पे नोट कर लिया। अब बुक क्या थी, कितने रुपए की थी, उसमें कितने पेज थे, किसने वो लिखी थी, किसने वो छापी थी, मेरे लिए वो बेकार की चीजें, उलझने वाली चीजें, उनमें कुछ नहीं रखा। वो गुमान और घमंड आता उन चीजों से, ठीक है, फेंको बाहर में जाए। तो एक तो चीज ये है कि जब मैं पढ़ता हूं ना तो मेरे लिए ये चीज इंपॉर्टेंट नहीं होती है, ये मैं चीजें याद नहीं कर पाता। मैं भगवत गीता की नहीं कर पाया तो इंग्लिश की किताबों की तो क्या ही करूंगा, ठीक। तो मैं टू द पॉइंट जो क्रक्स है उस पर मतलब इंटरेस्ट मेरा सारा और फोकस अटेंशन उस पर रहता है, और साएं बाएं दाएं बाएं की चीजें मैं छोड़ देता हूँ, मतलब मैं फिल्टर कर देता हूँ और मैं मल्टीपल फिल्टर्स लगा के पढ़ाई करता हूँ। इसीलिए मैं कभी भी एक बार में ना बहुत लंबे समय तक बैठ के पढ़ नहीं पाता, दिमाग थक जाता है जल्दी से, मुझे बीच में जल्दी जल्दी ब्रेक चाहिए होते हैं, ठीक है। नहीं तो मैंने देखा बहुत से लोग बैठ जाते हैं चार चार छः छः घंटे बैठ के पढ़ते हैं। चलो इन बातों में आपको ये लग रहा होगा मैं बीच में अपनी बड़ाई का मैंने साधन ढूंढ लिया, बड़ाई करने लगा। खैर इन चीज़ों को छोड़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। तो मेन बात यह है कि अगर कोई मेरे से ये पूछता है कि आप ये जो बात कह रहे हो हम इस बात को क्यों माने, ठीक है, हम इस बात को क्यों माने, इसका कोई प्रूफ दो, इसका कोई स्क्रीनशॉट दो, किस बुक में लिखा, किस पेज नंबर पे लिखा, किस ऑथर ने लिखा, किस पब्लिकेशन की बुक है, कौन सा एडिशन है। अरे भैया ये चीजें मुझे याद नहीं रहती, मेरा उन पर ध्यान ही नहीं होता, मैं भूल जाता हूँ, ठीक है। और बहुत सी चीजें तो, हालांकि कुछ चीजें ऐसी होती हैं जो मेरी पढ़ी हुई होती हैं, बहुत सी चीजें ऐसी होती हैं जो मुझे लगी कि ऐसा है तो मैं पढ़ा देता हूँ, मतलब वो मेरा अपना स्टाइल है लैंग्वेज को देखने का, समझाने का। मुझे पता है कि जो मैं कहता हूँ कई बुक्स में उसके अगेंस्ट लिखा हुआ है, अगेंस्ट नहीं मतलब उससे डिफरेंट लिखा हुआ, अगेंस्ट तो मैंने गलत वर्ड यूज कर दिया। तो मुझे पता है कि मैं काफी चीजें ऐसी पढ़ाता हूं, बताता हूं जो बुक्स में वैसी नहीं लिखी हैं, किसी और तरीके से उनका इंटरप्रिटेशन है, डिफरेंट है, ठीक है। वो भाई उस पर्सन की अपनी अप्रोच, ये मेरी अपनी अप्रोच। मैं लैंग्वेज को इस तरीके से देखता हूं, मैंने जो अपना स्टाइल डेवलप किया है उस स्टाइल में यही तरीका फिट बैठता है, तो मैं इसी को <laughs> पढ़ाता हूं, मतलब दिस इज माई स्टाइल, ये मेरा स्टाइल है।
तो अब उसको जस्टिफिकेशन देना, उसका स्क्रीनशॉट देना, उसका पेज नंबर देना, ये बेकार की चीजें, मुझे नहीं पता। माननी है मानो, नहीं माननी मत मानो। मेरा लॉजिक सेटिस्फाई हो रहा है, मैं समझ पा रहा हूँ, और मुझे पता है ये मेरा पूरा पीस जो है ना, ये पूरी, पूरा जो बड़ा एक, हम्म, जो वो नहीं आता था, एक पीसेस होते थे पजल टाइप, मुझे पता है ये पीस मेरे पजल में एकदम फिट बैठ रहा है, और बस मैं उसको सही मान रहा हूँ। आप नहीं सही मान रहे हो मत समझो, बात समझ में आ रही है। तो कुछ चीजें ऐसी हैं जो आपको हो सकता है कि पढ़ने लिखने सुनने को ना मिले, या लिखें तो कुछ और तरीके से लिखी हो, वो देखो अपनी अपनी बात है, मेरी अपनी अप्रोच है, मेरा अपना स्टाइल है लैंग्वेज को लेकर, मैं अपने स्टाइल को फॉलो करता हूँ, और मुझे पता है कि मेरे स्टाइल में जो मैं पढ़ाता बोलता बताता हूँ वो मेरी उस पूरी लार्जर पिक्चर में, उस पजल में हर एक पजल का पीस एकदम से परफेक्ट है और पूरी पिक्चर एकदम क्लियर है, मुझे साफ दिख रहा है कि सब कुछ सही है, मैं उसको सही मान के चलता हूँ। अब मैं कोई ऐसी चीज सही नहीं मान सकता जो मेरी बनी बनाई पजल को डिस्टर्ब करके रख दे, ठीक। तो आते हैं इस बात पे, बच्चे ने क्वेश्चन पूछा कि हम परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस टेंस की वर्ब्स का पैसिव क्यों नहीं बनाते, ठीक है। तो ये पूछा क्या बना सकते हैं, तो मैंने आपको बताया बिल्कुल बना सकते हैं, एग्जाम्पल लिखा हुआ है सामने, ये पैसिव भी बना दिया हमने इसका। बट अब हम समझते हैं कि हम इसको बनाते क्यों नहीं, फिर बुक्स में क्यों नहीं ऐसा बताया जाता, ठीक है। तो बुक्स में नहीं पढ़ाने के दो वजह हैं, मतलब मैं जो समझता हूं वो दो वजह हैं, ठीक है। पहली वजह यह है कि स्ट्रक्चर ऑकवर्ड होता है बोलने में, पढ़ने में, ठीक है। This structure is an awkward one to pronounce and to write, तो एक तो इसलिए अवॉइड किया जाता है, ठीक है। लैंग्वेज में हमेशा कोशिश की जाती है कि यूज सिंपल स्ट्रक्चर्स, ठीक है। आप अपने मैसेज को वेदर इन रिटन और वेदर इन स्पोकन फॉर्म, मतलब इजीएस्ट पॉसिबल वे में मैसेज कन्वे करना चाहिए। ये लैंग्वेज की टेंडेंसी होती है, ठीक है। ये लैंग्वेज टेंडेंसीज हैं कि आपको जो कहना है वो आप सिंपल फॉर्म में कहिए, कॉम्प्लिकेटेड के बजाय, ठीक। I can not ever do it, I can never do it, I can never do it should be preferred, ठीक है। I can not ever do it, तो not ever equals never, I can never do it, बात एक ही है। I can not never, sorry, I can not ever do it और I can never do it, बात एक ही है, but I can never do it should be preferred because that is easy to pronounce, easy to write, soothing to ear, कानों को सुनने में आसान लगता है, इजी लगता है। तो ये लैंग्वेज टेंडेंसी होती है, बात समझ में आ रही है। तो लैंग्वेज इस पे काम करती है। तो ये जो स्ट्रक्चर है, they have been chasing us since 3 PM and we have been being chased by them since 3 PM, this one is easy to ears, soothing to ears, pleasant to ear, ठीक है। This one requires more attention, more concentration from our listener. ये स्ट्रक्चर जब आप बोलोगे या लिखोगे तो रीडर से या लिसनर से एक्स्ट्रा एफर्ट डिमांड करता है, एक्स्ट्रा अटेंशन, कंसंट्रेशन डिमांड करते हैं। तो लैंग्वेज में ऐसी चीजें जो रीडर के लिए, लिसनर के लिए इजी ना हो, वो अवॉइड की जाती हैं, और जो उसका सब्स्टिट्यूट इजी टू ईयर हो, easy to hearer, easy to listener, easy to reader हो, उसको प्रेफर किया जाता है। एक तो ये लैंग्वेज टेंडेंसी है, हम जानते वानते नहीं बट यही काम कर रही होती है बैकग्राउंड में, ठीक है। लैंग्वेज के बहुत से यूजर्स हैं जो इसी टेंशन, टेंडेंसी से मतलब इन्फ्लुएंस्ड हैं। आप धीरे धीरे ये बात मैंने आज आपको बताई है, आप इस पर ध्यान रखोगे तो आगे बहुत सी चीजों के आंसर आप अपने आप जान जाओगे, बस ये बात ध्यान रखना, ठीक है। It is a language tendency, ठीक है, that we pick और prefer the things which are easy to understand, easy to listen, easy to the listener, easy to the reader, ठीक। अब आते हैं दूसरी बात पे, जो एक मतलब टेक्निकल पॉइंट मैं आपको बताने जा रहा था। ये मैंने तीन क्वेश्चन सेंटेंसेस लिखे, क्वेश्चंस नहीं है, बस ऐसे सेंटेंसेस हैं, इनमें कुछ सही गलत नहीं करना है, सारे सही हैं। Kamal gave me a book, Kamal gave a book to me, a book was given to me by Kamal. ये हमने तीन सेंटेंस लिखे, मतलब मीनिंग एक ही है बट हमने उसको इसमें हमने डायरेक्ट इनडायरेक्ट का ऑर्डर चेंज कर दिया और इसमें हमने वर्ब का पैसिव बना दिया। We find your words more authentic than famous books. ये तो तुम्हारा विश्वास भरोसा है, ऐसे ही है, ठीक है। तो अब यहाँ पे आपको समझना है कि जैसे हम कोई सेंटेंस लिखते हैं तो आप में से सारे बच्चे ये बात जानते ही होंगे कि कोई भी हम सेंटेंस लिखते हैं तो उसके दो पार्ट होते हैं, मतलब ब्रॉड पार्ट किसी भी सेंटेंस के दो ही होते हैं, ठीक है। एक सब्जेक्ट होता है, एक प्रेडिकेट होता है, सबको ही पता है तो, है? कोई भी ऐसा नहीं है जिसे ये बात ना पता हो। ये सब्जेक्ट हो गया, ये प्रेडिकेट हो गया। अब यहां पर होता क्या है, ठीक, हाँ, जब हम कोई सेंटेंस लिखते हैं तो हमें पता है कि इंग्लिश में सब्जेक्ट पहले और प्रेडिकेट बाद में आता है, ठीक है। और जो प्रेडिकेट पार्ट होता है उसमें वर्ब होती है, कॉम्प्लीमेंट्स होते हैं, ऑब्जेक्ट्स होते हैं, ऑब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट्स होते हैं, एडवर्ब्स होते हैं, फ्रेजेस होती हैं, दुनिया भर की चीजें होती हैं। खैर, ये जो जब हम कोई सेंटेंस स्टार्टिंग में लिखते हैं तो स्टार्टिंग में लिखी गई इंफॉर्मेशन जो होती है ना, वो ओल्ड और नॉन इंफॉर्मेशन होती है, ठीक है। और जैसे जैसे हम प्रेडिकेट की तरफ बढ़ते हैं तो वहां पे न्यू, ठीक है, इंफॉर्मेशन मिलती है। मतलब ये लैंग्वेज टेंडेंसी है कि इंग्लिश में जो सेंटेंस लिखा जाता है तो उसकी टेंडेंसी ऐसी होती है कि स्टार्टिंग में हम, मतलब जो सब्जेक्ट पार्ट होता है, स्टार्टिंग में हम उन चीजों को मेंशन करते हैं जो कि, अ, नोन है या ओल्ड इंफॉर्मेशन है। ओल्ड या नोन इंफॉर्मेशन का मतलब है ऐसी इंफॉर्मेशन जिसको हम ये मान के चल रहे हैं कि हमारे रीडर को, हमारे लिसनर को जिसके बारे में पहले से जानकारी है, पहले से उसको इसका आइडिया है।
ठीक है। और जो उसके बाद में सब्जेक्ट के बाद में जो इंफॉर्मेशन उसको फॉलो करती है, चाहे वो वर्ब है, चाहे वो कॉम्प्लीमेंट है, चाहे वो ऑब्जेक्ट है, चाहे कोई फ्रेज है, चाहे कोई क्लॉज है, कोई भी है, वो न्यू इंफॉर्मेशन होती है। इस तरीके से सेंटेंस बनता है इंग्लिश में। ये लैंग्वेज टेंडेंसी है कि पहले आप उस इंफॉर्मेशन को पुट कीजिए, that is old, that is already known to the reader और the listener, and then you put the new things. जो नई बातें आप बताना चाहते हो वो आप बाद में पुट कीजिए, ठीक है। अब ये जो टेंडेंसी है उसका एप्लीकेशन आप इन तीन सेंटेंस में देखिए। Kamal gave me a book, Kamal ने मुझे एक किताब दी। तो मान लो कोई पर्सन आपसे पूछे कि भाई कमल ने तुम्हें क्या दिया, हमने देखा कि कोई पर्सन है कमल के पास आया और उसने कमल को कुछ दिया। अब उतनी दूर से हम ये नहीं देख पाए कि वो दिया वो क्या था, ठीक है। तो हमने पूछा भाई कि कमल ने तुम्हें क्या दिया, तो आंसर ये रिप्लाई करेगा, Kamal gave me a book, Kamal ने मुझे किताब दी। बात समझ में आ रही है? तो कहने का मतलब हम यहाँ पे इस सेंटेंस को जब हम पढ़ेंगे तो हम ये मानेंगे कि उस पर्सन को जिसको हम ये बात बता रहे हैं, जो इस बात को पढ़ेगा, उसको ये पहले से पता है कि कमल के बारे में, उसको ये भी पता है कि कमल ने कुछ दिया, उसे ये भी पता है कि कमल ने मुझे दिया, ये बताना है कि क्या दिया। तो हमने बुक को लास्ट में शिफ्ट करके लिख दिया, ठीक है। नेक्स्ट में अब कोई पर्सन आया, उसने कहा कि मैंने सुना है कि कमल ने किसी को किताब दी है, क्या तुम जानते हो कमल ने किताब किसे दी है? ठीक, तो मैंने बताया भाई कमल ने किताब मुझे दी है। ठीक है, समझ में आ रहा है ना कि कोई पर्सन है मेरे पास आया, उसने कहा कि भाई मैंने सुना है कि कमल ने किसी को एक किताब दी है, जानते हो किसे दी वो किताब? तो मैंने कहा मुझे दी है वो किताब। तो मैं कह दूंगा Kamal gave a book to me, मुझे दी है वो किताब। ठीक है, तो यहाँ पे जो इंफॉर्मेशन है, जो न्यू इंफॉर्मेशन है, ठीक है, वो ये है कि मुझे दी है किताब। तो हम ये मान के चल रहे हैं कि जो हमारा रीडर है, लिसनर है, वो जानता है कि कमल ने दिया है कुछ, मतलब उसको ये भी पता है कि कमल ने दिया है, उसने ये भी पता है कि उसने दी है, उसको ये भी पता है लगभग ये किताब दी है, किसे दी है इस पे इंपॉर्टेंस है, इंपॉर्टेंट बात है किसे दी है, ये इस पे फोकस करना है। तो हम टू मी को बाद में शिफ्ट कर देंगे, हम ऐसे लिख देंगे Kamal gave a book to me. आगे आ जाते हैं। अब बताना है a book was given to me by Kamal. ठीक है, किसी पर्सन को पता चला कि मुझे एक किताब दी गई है, तो उसने आगे मेरे से पूछा भाई मैंने सुना आपको एक किताब दी गई है, किसने दी है आपको किताब, उसको ये पता करना है। तो अब हम ये नहीं लिख सकते Kamal gave me a book, <laughs> ये गलत हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि इसमें वो न्यू इंफॉर्मेशन सब्जेक्ट आप बना नहीं सकते। न्यू इंफॉर्मेशन है प्रेडिकेट पार्ट में होनी चाहिए और राइट साइड में होनी चाहिए सेंटेंस के, लेफ्ट साइड में ओल्ड इंफॉर्मेशन होनी चाहिए।
ठीक। तो कोई पर्सन आया, उसने पूछा आपको एक किताब दी गई है, किसने दी है किताब आपको? तो मैं ये कहूँगा a book was given to me by Kamal. ना Kamal is the new information. तो हमने जो हमारे सेंटेंस का सब्जेक्ट था उसको पैसिव बना के प्रेडिकेट पार्ट में at the end of the sentence shift कर दिया। क्यों? This is the new information, we want to lay focus on it, we want to lay stress on it, that's why. तो ये लैंग्वेज टेंडेंसी है। हालाँकि मैं चीजें इधर की उधर लेके निकल लिया हूँ तुम लोगों के चक्कर में, ठीक है, लेकिन चलो कोई नहीं, दो चार बातें करनी थी कर लेते हैं। अब ये बातें तुम लोगों के साथ कर लेता हूँ, नहीं तो ये बातें मैं अपने साथ करता हूँ हमेशा, ठीक है। अब कॉम्पिटिटिव बच्चों के साथ ये बातें नहीं कर सकते क्योंकि बैकफायर कर जाएँगी। भले ही हो सकता है उनकी थोड़े समय के लिए उत्सुकता शांत हो जाएगी, ठीक है, हो सकता है थोड़े समय के लिए वो हमारे जादू में आ जाएँगे, हमारा उनके ऊपर चार्म काम कर जाएगा, ठीक है, बट फिर ये डिरेल होंगे पक्का। अब तुम डिरेल हो जाओ हो जाओ, मेरा क्या जा रहा है भाई, नंबर के लिए तो मैंने तुम्हें इस बैच में बुलाया नहीं कि मैं मेरे से पढ़ोगे तो तुम्हारे इतने नंबर आ जाएँगे, ठीक है। कंट्रोल कर सकते हो, सेल्फ कंट्रोल है, खुद के ऊपर कंट्रोल है, तो साथ में बने रहोगे, नहीं तो डिरेल हो जाओगे तो हो जाओ, हमें क्या लेना देना, पीछे पीछे थोड़ी आऊँगा, <laughs> ठीक है। तो तुम्हारे साथ तो मेरी सीधी सी ये अप्रोच है। बच्चों के साथ मैं बातें डिस्कस नहीं करता, बच्चों के साथ मैं इसलिए नहीं करता क्योंकि बच्चों को डिरेल तो करना नहीं है, वो एक पर्पस के लिए पढ़ रहे हैं, ठीक है। अपना जादू दिखाने के चक्कर में उनको डिरेल कर दो, फिर बाद में वही करी आएँगे, तो उनके साथ तो इन बातों को करने का कोई तुक नहीं होता। फिर मैं ये बातें अपने से ही करता हूँ, खुद से ही करता हूँ, अपने से ही बातें करता रहता हूँ खाली टाइम में। अभी तुम लोगों को आजकल पकड़ लिया है, तुम लोगों से भी थोड़ी बहुत बातें करी जा सकती हैं, ठीक है। अब होता क्या है, ये जो लैंग्वेज टेंडेंसी मैंने आपको समझाई है, इसमें देखो ये काम नहीं करती दिख रही, ठीक है। क्यों नहीं करती दिख रही? क्योंकि इस सिंस थ्री पी एम को ये देखो अभी भी लास्ट में ही लिखा हुआ और इसकी पोजीशन ये रहेगी, इसको आप पहले लिख, लिख भी नहीं सकते, ये बाद में ही आपको लिखना है, एडवर्ब है ना, बाद में ही लिखना है। तो कहीं ना कहीं पे जब हम परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस टेंस लिखते हैं, अब ये तो ज्यादातर बच्चों को पता ही होगा कि परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस टेंस जब हम लिखते हैं तो वहां पे पॉइंटेड ड्यूरेशन ऑफ टाइम हमें मेंशन करना होता है, ऑलमोस्ट ऑलवेज हमें मेंशन करना ही होता है। परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस टेंस तभी यूज किए जाते हैं, अदरवाइज कॉन्टिन्यूअस या फिर परफेक्ट टेंसेस उनकी जगह आ जाते हैं। तो परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस टेंस में जो हम प्रेपोजिशनल फ्रेज लिखते हैं at the end of the sentence, उसकी वजह से पैसिव बनाने से भी हमें वो फायदा नहीं मिलता जो यहाँ पे मिल गया ना, वो आपको यहाँ नहीं मिल पा रहा है, ठीक है, क्योंकि अभी भी न्यू इंफॉर्मेशन वो पॉइंट है, और वही होता भी है परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस टेंस में, वो ड्यूरेशन या वो पॉइंट ही इंपॉर्टेंट होता है, वही न्यू इंफॉर्मेशन होती है। एक चीज सोचो, जैसे हमने ये लिखा इट इज रेनिंग, बारिश हो रही है, ठीक है, हमने लिखा इट इज रेनिंग, बारिश हो रही है, तो इसमें बारिश हो रही है ये मेन इंफॉर्मेशन है जो हम किसी को बताना चाहते हैं, तो हमने इसको इट इज रेनिंग लिख दिया। अब मान लो हम लिख दें it has been raining, since 3 PM, तीन बजे से बारिश हो रही है, तो यहाँ पे न्यू इन्फॉर्मेशन ये सिंस 3 पीएम है, इसी की वजह से तो परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस टेंस लिखा गया, नहीं तो हम क्यों लिखते, नहीं तो हम तो कॉन्टिन्यूअस टेंस से ही काम चला रहे थे, हमें क्या लिखने की जरूरत थी। तो परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस टेंस हमने लिखा क्यों? परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस टेंस हमने लिखा उस ड्यूरेशन को या उस पॉइंट को इंट्रोड्यूस करने के लिए, नहीं तो परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस की तो जरूरत ही नहीं, कॉन्टिन्यूअस टेंस ही काम कर रहा होता है उसका। भाई कॉन्टिन्यूअस टेंस और परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस टेंस दोनों स्पेसिफिक एक्शंस होते हैं, वन टाइम इवेंट होते हैं दोनों। तो आप जब कॉन्टिन्यूअस लिख के वो काम कर सकते थे, आपने परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस क्यों लिखा? क्योंकि हमें वहां पे new information duration of time को जितना वो काम हो चुका है उसे बनाना था या पॉइंट ऑफ टाइम को बनाना था। तो अगर आप पॉइंट ऑफ टाइम को, ड्यूरेशन ऑफ टाइम को न्यू इन्फॉर्मेशन बना रहे हो तो फिर पैसिव बनाने से फायदा क्या मिलेगा? वो तो एक्टिव में वैसे ही न्यू इन्फॉर्मेशन है आपके बाद में लिखी हुई है, ठीक है, और आप उसकी पोजीशन चेंज नहीं कर सकते। एडवर्ब ऑफ टाइम है, at the end of the sentence ही आएगा, तो at the end of the sentence आएगा। अगर आप पैसिव भी बना दोगे तो आपका डूअर पहले मेंशन करना पड़ेगा, तो अगर आप डूअर को न्यू इन्फॉर्मेशन बनाना भी चाहते हो तो भी नहीं बना सकते, क्योंकि न्यू इन्फॉर्मेशन तो आपका पॉइंट ऑफ टाइम या ड्यूरेशन ऑफ टाइम ही रहेगा। और दूसरी बात, आपने परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस टेंस बनाया भी इसीलिए था क्योंकि आपको पॉइंट है ड्यूरेशन ऑफ टाइम को ही हाईलाइट करना था, तो जब उसी को हाईलाइट करना था तो एक्टिव ही रहना, तो फिर पैसिव बेमतलब में क्यों बना रहे हो? पैसिव स्ट्रक्चर ऐसा नहीं बना नहीं सकते, बना तो सकते ही हैं, लेकिन वो आप बनाओगे क्यों? वो तो पहले इजी था, अब आपने उसको कॉम्प्लिकेटेड कर लिया, complicated to pronounce, complicated to write, ठीक है, तो इसलिए नहीं करते। तो ये मेरी अपनी समझ है, ये जो मैंने आपको बताई ये मेरी अपनी सोच है, मेरी अपनी समझ है, and I am quite satisfied with the logic. मेरे लॉजिक्स इस बात से सेटिस्फाइड हो जाते हैं, ठीक है। अब ये मत पूछना कि इसका मैं आपको कोई स्क्रीनशॉट दूं या बुक बताऊं या पेज नंबर या ऑथर या पब्लिकेशन बताऊं, वो ऐसा कुछ है नहीं। <laughs> तो ये मैंने आपको तिल का ताड़ बना के बात बता दी कि हम परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस टेंस का पैसिव क्यों नहीं बनाते। लेकिन मैं आपको एक चीज बताऊं, ये बातें अच्छी होती हैं, करने में अच्छी हैं, सुनने में अच्छी हैं, बहुत अच्छी बातें हैं, बट अभी मैं आप लोगों से चाहूंगा ना, आप लोग फोकस करें सिलेबस पे। जो आपका सिलेबस है, जो आपको क्लास में करना है, पहले उसको शार्पन कीजिए। दो चीजें ध्यान रखनी है, लिविंग एंड टीचिंग। बस एक टीचर के दो ही हथियार हैं जिनसे वो हर एक परिस्थिति में जीत सकता है, <laughs> टीचिंग एंड लिविंग। उनको चमकाइए, उनको इतना इफेक्टिव बनाइए कि उनका इतना प्रभावपूर्ण होना चाहिए कि जो आदमी देखे आपका जीवन शैली प्रभावित हुए बगैर ना रुके, भाई क्या इंसान है, ठीक है। जो आपका टीचिंग देखे प्रभावित हुए बगैर ना रहे, ठीक है। तो बस आज के लिए इतना ही। ठंड बहुत है, टाइम से सो, टाइम से जगो। आफ्टर प्योर प्रोनाउन एडवर्ब क्या है भाई, ये क्या लिख रहा है? We don't make passive of future continuous. अरे हम किसी का भी नहीं बनाते, ठीक है। बी लाइक मेरा सेट है, बाकी तुम अपना देख लेना। <laughs> हाँ ऐसा ही है। ये देखो भाई, मैं तो क्लियर हूँ, मैंने तो अपना एक लैंग्वेज की एक पूरी पिक्चर बना रखी है, उसमें पजल में सारे पीसेस एकदम से अपनी अपनी जगह पे सेट हैं, मुझे तो कहीं पे कोई डिस्टर्बेंस या फ्लॉ भी नजर आ नहीं रहा, ठीक है। तो वो मेरा अपना स्टाइल है चीजों को देखने का, समझने का, समझाने का, मैं उससे सेटिस्फाइड हूँ, बात खत्म। <laughs> अपना देख लो, ठीक है। आपको मेरी बात से सेटिस्फेक्शन मिल जाता है, नहीं अच्छी बात है, नहीं तो अपना सच ढूंढो, जाके ढूंढो, ठीक है, तलाश करो, और क्या, ऐसे ही सच मिलता है। That's called elite. चलो, तो अब हम अगले सेशन से स्टार्ट कर रहे हैं अपना पूरा सिलेबस, मतलब <laughs> सिलेबस की स्टार्टिंग कर रहे हैं। सबसे पहले हम जो एकेडमिक का लैंग्वेज का सिलेबस है उसको डिस्कस करेंगे, उसमें थोड़ा पेस अच्छा रहेगा, मतलब थोड़ा स्पीड अच्छी रहेगी। हालांकि आप लोगों को पूरा मौका रहेगा, कोई बात ना समझ में आए तो मैंने अपना पर्सनल नंबर आप लोगों के साथ में शेयर कर दिया, आप उस पर मेरे से पूछ लीजिए, ठीक है। लेकिन थोड़ी सी स्पीड रहेगी, ये ध्यान रखना है, ठीक है। तो अब हम लोग मिलते हैं, अ, क्या नाम, वेंसडे को। आज के लिए बस इतना ही। कोई भी छोटी मोटी बात हो, sir when will we get this type of approach? <laughs> क्या बताऊं, इसका मैं कुछ नहीं बता सकता, इसका मैं मोनिका जी कुछ नहीं कह सकता, वास्तव में इसका कोई जवाब है नहीं। आपको खुश करने के लिए मैं कुछ कह दूं वो अलग बात है, जो मुझे करना नहीं है, नहीं, ठीक है। मैंने तो देखा बहुत से लोग पढ़ा पढ़ा के रिटायर हो गए, इंग्लिश पढ़ा पढ़ा के रिटायर हो गए, उन्होंने कभी इन चीजों को खोज, ये तो बस ये होता है कि आप एक दिमाग में ना उलझन बनाए रखिए, इसका तो मैं आपको इलाज बताऊं, आप कैसे इन चीजों को ढूंढ पहुंच सकते हैं ये मैं बता सकता हूं। ये अप्रोच आपको कब मिलेगी ये मैं नहीं बता सकता, ये अप्रोच कैसे आती है ये मैं बता सकता हूं, ठीक है। इस अप्रोच के लिए सोचिए, विचार कीजिए, जीवन को थोड़ा सा ना, अ, मतलब अनुशासित कीजिए। हम, मैंने एक बीच में मेरी ना बहुत खराब आदत पड़ गई थी, जो अब मैंने नए साल पे रेजोल्यूशन लिया कि मुझे वो आदत छोड़नी है। मैं बहुत मूवीज देखता था और ज्यादा देखता था, हालांकि थोड़ा बहुत उसका फायदा मिलता था, लेकिन आज मैं समझ पा रहा हूं कि उसका नुकसान ज्यादा था, ठीक है। कि मैंने अपने हंड्रेड्स, हो सकता है थाउजेंड्स ऑफ आवर्स जो हैं वो मूवीज देखने में मतलब खराब कर दिए। खराब नहीं किए, एंजॉय किया मैंने उसको भी, मतलब I, I don't have any regret for that, मुझे उसका कोई रिग्रेट नहीं, पछतावा नहीं है, ठीक है। मैंने बहुत अच्छी मूवीज देखी, बड़ी क्लासिक मूवीज देखी, मतलब अच्छा आर्ट देखा, ठीक है। And I enjoyed the every moment that I watched a movie, ठीक। लेकिन अब मैं ना थोड़ा सा उसको बदल रहा हूँ, मूवीज वूवीज का बिल्कुल नमस्ते कर दी ना, नो मूवीज अब नहीं, महीने दो महीने में कभी एक आधी देखनी होगी तो देख लेंगे, अदरवाइज नो मूवीज नो, ठीक। फोकस, फोकस, फोकस बहुत जरूरी चीज है। जो हम कर रहे हैं हमारा पूरा ध्यान उसी पे हो। कि जैसे मैंने आपसे कहा कि मैं अपनी क्लासेस में जाति धर्म राजनीति की बातें नहीं करता। दो वजह, एक तो ये विवाद के विषय होते हैं, जब हम इन मुद्दों पे बात करते हैं ना, तो हमने देखा आदमी कितना भी समझदार हो, कितना भी होशियार हो, कितना भी सुलझा हो, लेकिन उसकी अकल घुटने में आई जाती है, वो बेवकूफी वाली बातें करेगा ही करेगा, ठीक है। तो एक तो ये धर्म <laughs> राजनीति, ये मैंने भी हो सकता है बेवकूफी वाली बात कर दी हो, तो एक तो ये धर्म राजनीति और जो जाति के मुद्दे होते हैं ना, ये होते विवादित हैं, इनसे बस विवाद ही होता है, इनसे कोई मसला आज तक सुलझा नहीं है, कभी सुलझेगा भी नहीं जिंदगी में। इनको किनारे कर दोगे तो चीजें सुलझ जाएंगी, इनको सामने रखोगे तो कभी नहीं सुलझेंगी, ठीक है। ये मेरा अपना मानना है। तो एक तो मैं इसलिए बात नहीं करता, और दूसरा मेरी इन पे कोई बहुत बड़ी एक्सपर्टीज भी नहीं, मैं सही बताऊं तो। <laughs> ठीक है, उलझाने वाली चीजें, अपने टू द पॉइंट रहो भाई। हम शिक्षक हैं, शिक्षार्थी हैं, हमारा काम है शिक्षा ग्रहण करना, शिक्षा आगे बढ़ाना, बस ये बहुत बड़ा काम है। हम इतना ही कर लें अपनी जिंदगी में तो बहुत बड़ा अचीवमेंट हो जाएगा। हम ना कोई नेतागिरी कर पाए, ना हम कोई वो धर्म के बहुत बड़े ज्ञाता बन पाए, ठीक है, ना हम कोई सामाजिकता के बहुत बड़े ज्ञाता बन पाए, ठीक है, वो सब छोड़ो, बेकार की बातें, हमें नहीं उनमें उलझना। हमारा काम है सीखना सिखाना, बस ये हम अच्छे से कर लें तो मान लो हमारा जीवन पूर्ण हो गया, हमने एक अर्थपूर्ण एक अच्छा जीवन जी लिया, बस इतना ही कर लें, हमारे लिए उतना ही बहुत है। तो नैरो कीजिए। हम बहुत जगह मैंने देखा कि आज के समय में हमारे जो युवा हैं, आप लोग सब युवा ही तो हो, मैं भी अभी युवा हूं, ठीक है, तो हम जो युवा हैं ना, हम बहुत जगह पे भटके हुए हैं। हम जितना अपने काम को ध्यान नहीं देते, उससे ज्यादा ध्यान केजरीवाल को देते हैं, उससे ज्यादा ध्यान मोदी जी को देते हैं, उससे ज्यादा ध्यान राहुल गांधी जी को देते हैं। अरे भैया छोड़ो ना, वो अपना काम कर रहे हैं, हम अपना काम करेंगे, हम क्यों उनके साथ पीछे पड़ जाएं, ठीक। तो ये ये बड़ी दिक्कत वाली चीज है। मैं राजनीति में इंटरेस्टेड नहीं था, धार्मिक मसलों में, जाति मसलों में इंटरेस्टेड नहीं था, तो मैं मूवीज में इंटरेस्टेड था। मैं मूवीज को छोड़ रहा हूँ, मूवीज तब भी न्यूट्रल थी, बलाओं से तो अच्छी चीज है, ठीक है। <laughs> तो ये है कि आप कैसे इस तरीके की अप्रोच को पा सकते हैं, ये तो मैं आपको बता सकता हूं अपने अनुभव से, लेकिन कब पा सकते हैं ये मैं कभी नहीं बता पाऊंगा। मतलब मैं ये नहीं कह रहा कि मैं कभी बताऊंगा नहीं, मैं ये कह रहा हूं मैं कभी बता ही नहीं पाऊंगा, पॉसिबल नहीं मेरे लिए। फोकस कीजिए। एक मैं इसके लिए इन, ये जो मैंने अभी बात लास्ट में कही ना, इसके लिए मैं एक एग्जांपल देता हूं, आपको समझ में आ जाएगा, एकदम समझ में आ जाएगा मैं क्या कहना चाह रहा हूं। एकदम बढ़िया एग्जांपल है। जैसे अभी तो आजकल खैर सर्दियां हैं, आजकल तो कुछ भी नहीं हो पाएगा, लेकिन जो गर्मियों का टाइम होता है, मई जून जुलाई ऐसा मान लीजिए आप, ठीक है। अगर हम एक पीस ऑफ पेपर को, मान लो कोई एक कागज का टुकड़ा है, कोई पन्ना वगैरह ले लेते हैं, हमने धूप में बाहर डाल दिया, भरी दोपहर में उसको पड़ा रहने दें, वो वैसे पड़ा रहेगा, महीनों उसे पड़ा रहने देंगे, वो सड़ जाएगा, गल जाएगा पीस ऑफ पेपर। लेकिन अगर हम अगर हम जो मैग्नीफाइंग ग्लास आता है ना, ठीक है, उससे हम थोड़ा सा फोकस कर दें उस पेपर पर दोपहर में, मई जून जुलाई के महीने में, तो आप देखोगे कि कुछ ही मिनट्स में वो जल जाएगा।
तो वो उसको एनर्जी कहाँ से मिली, वो ट्रांसफॉर्मेशन कहाँ से हुआ, वो बदलाव कैसे हुआ, वो रेवोल्यूशन कैसे हुआ? वैसे तो महीनों अखबार पड़ा रहता, महीनों वो पेपर पड़ा रहता, सड़ जाता, गल जाता, लेकिन वो जलता नहीं, आग नहीं लगती उसमें। वो आग कहाँ से आई? वो धूप से ही आई। बट मैग्नीफाइंग ग्लास ने क्या किया, रेज ऑफ सनलाइट को एक जगह पे मतलब फोकस कर दिया, कंसंट्रेशन हाई कर दिया। हाई कंसंट्रेशन से रेवोल्यूशन हो गया, जो नॉर्मल कंडीशंस में कभी नहीं होता, होता ही नहीं कभी, पेपर सड़ ही जाता बेचारा, लेकिन वो बदलाव उसमें नहीं होता। वो बदलाव कब हुआ? जब हमने उस एनर्जी को एक जगह पे फोकस कर दिया। एनर्जी तो है ही सनलाइट में, सबको ही पता है सनलाइट में एनर्जी है, ठीक है। तो वो जो सनलाइट में एनर्जी है, उस एनर्जी को हमने एक मैग्नीफाइंग ग्लास के थ्रू एक जगह पे फोकस कर दिया, कंसंट्रेट कर दिया, और उसने पेपर जला दिया। बस यही आंसर है कि आप जितना ज्यादा फोकस्ड और कंसंट्रेटेड किसी एक चीज को लेकर होंगे, ठीक है, उतना ही जल्दी आप चीजों को वहां पे समझेंगे, पिक करेंगे और आगे बढ़ेंगे। और जितनी जगह आप बटे हुए होंगे, आपने देखा कभी हाल फिलहाल में मैंने एक इंस्टीट्यूट ज्वाइन किया है, ऑनलाइन कोचिंग है, मैं वहाँ पे कंपटीशन के लिए क्लासेस मैं वहाँ लेने लग गया, अपने यहाँ लगभग बंद कर दी। आपको पता है इसके पीछे वजह क्या है? आप सोचोगे पैसा, <laughs> ठीक है, हालाँकि थोड़ी सी वजह है पैसा, मैं ऐसा नहीं कहूँगा नहीं है, झूठ वूठ तो क्या बोलना, ठीक है। मैं फिर से बता रहा हूँ, मैं कोई हरिश्चंद्र नहीं हूँ, बट मैं स्टूडेंट से ना के बराबर झूठ बोलता हूँ, मतलब नहीं बोलता, मान लो ये, ठीक है। पढ़ाते समय, लाइव क्लास के समय लगभग नहीं बोलता, ठीक है, बाकी मैं कोई हरिश्चंद्र तो हूँ नहीं। तो पैसा तो है ही एक मसला जिस वजह से मैं तैयार हुआ। एक दूसरा मसला है, दूसरा मसला ये कि जैसे मैं टीचर हूं, मुझे पढ़ना पसंद है, पढ़ाने को मैं एंजॉय करता हूं। मैं आप देखो अभी पढ़ा रहा हूं ना इस समय पौने ग्यारह हो गए, रात को इतनी सर्दी में पौने ग्यारह बजे कौन पढ़ाता है, और वो भी खड़े होके, देखो खड़ा हूं, खड़े होके पढ़ा रहा हूं, ऐसा भी नहीं कि वो पेन टैब वाला बैठ के पढ़ा रहा हूं, ठीक है, बट एंजॉय कर रहा हूं, मुझे कोई थकान नहीं है, ठीक है, समय की भी कोई चिंता नहीं है। बात समझ में आ रही है? तो दूसरी वजह पता है क्या, मुझे पढ़ना और पढ़ाना पसंद है, लेकिन जब हम इंस्टीट्यूट चलाते हैं ना तो हमें बहुत से ऐसे काम करने पड़ते हैं जो सरदर्दी वाले होते हैं, बहुत सरदर्दी होते हैं उनमें। ये नया बैच लाना है, कब लाना है, इसका अनाउंसमेंट करना है, इसका डिज़ाइन बनवाना है, इसकी थंबनेल बनवानी है, और क्रिएटिव टीम पकड़नी है, प्रमोशनल टीम पकड़नी है, आर एन डी करवानी है, नाटकबाजी करवानी है, वो बहुत थकाऊ काम होता है, वो करना मैं पसंद नहीं करता था कभी भी, ठीक है।
अच्छा, बीच में ऑनलाइन कई बार ऑप्शंस आते रहते थे, फोन ऑन आते थे, एक बहुत बड़ा ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है, नाम नहीं लूंगा, ठीक है, मैंने उनका कॉन्ट्रैक्ट भी साइन कर दिया था दो साल का, ठीक है, बहुत अच्छे पैसे दे रहे थे, कॉन्ट्रैक्ट साइन कर दिया। बट कॉन्ट्रैक्ट में एक क्लॉज डाल रखी थी कि आप यूट्यूब पे कोई भी क्लास पढ़ाओगे ना, उसमें सिक्सटी सेकेंड्स जो है स्टार्टिंग में हमारा प्रमोशन करोगे, मतलब हमारा का मतलब है कि जो आपके अपने कोर्सेज हमारे प्लेटफॉर्म पे होंगे उनका कर लेना, बाकी का तो मैंने कह दिया भाई बाकी का तो मैं नाम भी नहीं लूंगा, ठीक है। लेकिन उन्होंने उसको ना मैंडेटरी कर दिया उसमें कि हर एक यूट्यूब क्लास पे आपको ये करना है। मैंने कहा भैया मैं वॉलंटरली कर दूंगा, मैं सिक्सटी सेकंड्स के बजाय मैं सिक्स मिनट्स भी कर दूंगा जब मेरा मन होगा, लेकिन मैं वॉलंटरली करूंगा, मैं इसको कंपलसरी क्लॉज साइन करके नहीं करूंगा। वो माने नहीं, तो मैंने कहा भैया पैसा तुम अपने पास रख लो, मैं जितना कमाता हूँ उतने में खुश हूँ, ठीक है, मुझे नहीं चाहिए चार गुना पैसा, रख लो अपने पास, मुझे नहीं चाहिए, ठीक है। मैंने मना कर दिया बड़े मन से। तो मैंने अपने को मतलब बहुत अपना मन मारा मैंने, तब जाके मैं तैयार हुआ कि चलो यार इनकी टी शर्ट पहन लूंगा, क्योंकि वो बदतमीज हैं, वो सबको टी शर्ट पहनाते हैं, जरूर पहनाते हैं, कोई नहीं बचता, ठीक है। तो मैंने अपना बहुत मन मारा, चलो यार टी शर्ट पहन लेंगे, कोई बात नहीं है, ठीक है। लेकिन फिर मैंने देखा भाई ये क्या बदतमीजी है, मैं पढ़ाऊंगा अपने यूट्यूब चैनल पे, ठीक है, और तुम कह रहे हो कि मैं हर एक वीडियो में कंपलसरली उसको सिक्सटी सेकंड, हालांकि सिक्सटी सेकंड ही थे, केवल सिक्सटी सेकंड्स की बात थी कि सिक्सटी सेकंड्स आपको कम, मतलब क्लॉज साइन करने थे। मैंने कहा नहीं मैं क्लॉज साइन नहीं करूंगा, इसको आप हटाओ इसमें से, मैं वॉलंटरली कर दूंगा, मैं सिक्सटी सेकंड्स से वन हंड्रेड सिक्सटी सेकंड्स कर दूंगा अपनी मर्जी से जब मेरा मन होगा, लेकिन मैं कंपलसरी नहीं करूंगा। वो माने नहीं, वो अपनी अकड़ में। हमने कहा भैया रहने दो, मैं छोटा टीचर, मैं ऐसे खुश हूँ, मैं नहीं करता, ठीक है। तो मैंने उनका कॉन्ट्रैक्ट दो साल का साइन कर दिया था, लेकिन फिर मैंने नहीं ज्वाइन किया। बात समझ में आई? तो अभी जो ऑप्शन है ये ठीक है, ये अच्छे लोग हैं, ये मुझे समझते हैं, मेरी अप्रोच को समझते हैं, मेरे बिहेवियर को समझते हैं, उनको भी पता है मैं थोड़ा सा टेढ़ा बेड़ा इंसान हूँ, ठीक है। लेकिन इन्हें पता है कि मैं पढ़ा पढ़ो थोड़ा सा ठीक देता हूँ <laughs> ठीक, तो इसलिए हो गया। नहीं तो मैं तो हमेशा चाहता हूँ कि भैया मैं जितनी मेहनत करता हूँ और जितना मुझे लगता है कि मैं डिजर्व करता हूँ इतना आप मुझे दे दो, उसमें दो पैसे कम ही दे दो, ठीक है, मुझे ज्यादा की चाह नहीं है। लेकिन ये हेडेक वाली चीजें मुझे ना करनी पड़े, क्योंकि ये मुझे रोक देते हैं कहीं ना कहीं पे आगे बढ़ने से, ठीक है। Management is not my forte, management में मैं बहुत बेकार इंसान हूँ, ठीक है, मुझे आता नहीं है, तो वो थका देता है बहुत ज्यादा। मुझसे आप पढ़वा लो कितना भी, किसी भी स्तर का पढ़वा लो, मैं पढ़ा देता हूँ जो मुझे आता है, मैं बहुत अच्छे से पढ़ा लेता हूँ। मेरे पास बहुत से एग्जाम्पल्स होते हैं, बहुत सी चीजें होती हैं बताने के लिए, ठीक है, मैं हमेशा रिवील नहीं करता हूँ, लेकिन होती मेरे पास हमेशा। बात समझ में आई है? तो अभी जैसे मैं पढ़ाने लग गया और तो मैं आपको बताने जा रहा था कि मैंने कोई एक बाकी बच्चों के साथ मैं डिस्कस नहीं करता, जिसको जो अपना मानना है मानते घूमते रहो, मैं किसी को बताता नहीं, समझाता भी नहीं किसी को, ठीक। आप लोगों के साथ पता नहीं ये बात इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि आपके एक साथी हैं, इन्होंने बहुत अच्छा क्वेश्चन पूछा कि ये अप्रोच हमें कब आएगी। तो मैं बता रहा हूँ कि कब आएगी ये तो कोई नहीं बता सकता, मैं तो खैर नहीं बता सकता, बाकी कोई जादूगर ज्योतिषी वगैरह बता देते अलग बात है, लेकिन कैसे आ सकती है ये बता सकता हूँ, वही मैं आपको बताने की कोशिश कर रहा हूँ, ठीक है। तो वो जो इंस्टीट्यूट मैंने या वो ऑनलाइन कोचिंग जो मैंने ज्वाइन किया ना, उसके पीछे सबसे बड़ी जो वजह है, पैसा एक वजह बट सबसे बड़ी वजह नहीं है। सबसे बड़ी वजह यह है कि मैं जब अपने सेंटर चलाता हूं, अपनी क्लासेस चलाता हूं, तो इसमें मुझे बहुत से ऐसे काम भी देखने पड़ते हैं जो मुझे पसंद नहीं है, ठीक है। वहां पर उनके साथ में क्या है, उनकी टीम है, वो सब अपना करते रहते हैं। मैं अपने घर से बस क्लास चालू करी, ठीक है, और पढ़ाया अपना टाइम है, बस अपने घर गया, बाकी सब वो लोग देखते रहते हैं, प्रमोशन करना, थंबनेल बनवाना, वीडियो लगवाना, वो कोई मसला बन गया तो बच्चों की मतलब queries डील करना, बहुत सारी मैच्योर बच्चा भी पढ़ता है वो नाक में दम कर देता है, मैं सही बताऊं, ठीक है। तो वो सब उनकी परेशानी है। तो मुझे ना एक पीस ऑफ माइंड है, ठीक है। तो जो पीस ऑफ माइंड है ना, वो मुझे अच्छा टीचर बनने में मदद करती है। अच्छा, मैं टीचिंग इसलिए करता भी नहीं कि मुझे टाटा बिरला बनना है या अडानी जी को टक्कर देनी है या अंबानी जी को टक्कर देनी है, ऐसा ऐसा करने के लिए तो मैं टीचिंग करता भी नहीं हूँ, और टीचिंग करके कोई कर भी नहीं सकता, ठीक है। टीचिंग करके कोचिंग इंस्टीट्यूट चला के कोई अडानी और अंबानी जी बन, और टाटा तो बन भी नहीं सकता। टीचिंग मैं इसलिए करता हूँ एक डिसेंट लाइफ खुद जी पाऊं और अपने बच्चों को दे पाऊं, मतलब एक डिसेंट लाइफ स्टाइल खुद के लिए और अपने बच्चों के लिए अफोर्ड कर पाऊं, बस इसलिए टीचिंग करता हूं। जितना मैं कर ही लेता हूं, आराम से कर लेता हूं, दिन में दो घंटे पढ़ा के भी मैं कर सकता हूं, ठीक है। टाटा और अंबानी जी और अडानी जी के साथ मेरा कोई कंपटीशन भी नहीं है, <laughs> ठीक है। तो मुझे पीस ऑफ माइंड चाहिए। मेरा कंपटीशन है खुद के साथ, मैं अपने को बेहतर बनाना चाहता हूं। मैं चाहता हूं कि जब मैं कभी पढ़ाना छोड़ूं, जो कि मैं छोड़ूंगा नहीं, because I will I will be teaching till the last breath, ठीक है। तो मैं चाहता हूं कि नए नए स्टैंडर्ड सेट कर दूं, लोग कहें भाई किसी ने पढ़ाया था इंग्लिश को एक बार, मैं ये करना चाहता हूं, वो मेरा अचीवमेंट होगा। पैसा मेरा अचीवमेंट कभी नहीं हो पाएगा क्योंकि मैं टीचिंग करके उतना कभी नहीं कमा पाऊंगा कि पैसे के लिए लोग याद करें, ठीक है, कि भाई उस पर्सन ने हजार करोड़ कमा लिया था, <laughs> ठीक है। मैं चाहता हूं एज ए टीचर लोग मुझे याद करें, लोग याद करें कि भाई किसी ने पढ़ाया था। तो वो मैं तभी कर सकता हूं जब मैं अपने काम को, अध्ययन और अध्यापन को पूरा टाइम दूं, ठीक है। तो ये मोनिका जी, ये मेरा आपके लिए जवाब है कि किसी तरीके से कोशिश कीजिए कि ऐसी चीजें जो हमारा ध्यान भटकाती हैं, हमारा कोर जो काम है वो है पढ़ना और पढ़ाना, बस दो ही काम है हमारे, मतलब वो कॉम्प्लीमेंट्स हैं, दो नहीं है। जैसे वो दाल चावल मिलके भोजन बन जाते हैं, बच्चों को पढ़ाते हैं सब्जेक्ट और एग्रीमेंट में, बस वही है, पढ़ना पढ़ाना एक ही चीज है, पठन पाठन। तो जो पढ़ना पढ़ाना जो है ना हमारा, ये हमारा मेन काम है। इसके अलावा जो भी ऐसे काम है जो हमारा ध्यान, हमारी एनर्जी, हमारा अटेंशन, हमारा फोकस, हमारा कंसंट्रेशन डिमांड करते हैं, उनसे अगर छुटकारा मिल सकता है तो लीजिए, किसी भी तरीके से उनसे छुटकारा लीजिए। तो वही आग वाली बात है, अखबार जल जाता है मैग्नीफाइंग ग्लास से। तो अगर हम अपना पूरा फोकस, पूरा ध्यान यहाँ ले आएंगे ना, तो होंगी चीजें, ऐसी ही होंगी चीजें जैसी मैं आपको बता समझा रहा हूँ, जादू से होंगे। तो बस यही कहना था। तो मैंने आज आप लोगों के तीन क्वेश्चंस आंसर करे हैं, ध्यान दिया कि नहीं? एक क्वेश्चन था how to handle unruly students, एक क्वेश्चन जो मैंने आज आपका आंसर किया। दूसरा क्वेश्चन था why don't we change the voice of perfect continuous tenses, और तीसरा क्वेश्चन मोनिका जी ने चलते चलते पूछ दिया कि ये अप्रोच जो मेरी अप्रोच है, जो मैंने आपको ये बातें समझाने में अप्रोच फॉलो की है, कि अप्रोच हमारी कब डेवलप होगी? तो आंसर है ये मैं कभी नहीं बता सकता कि ये अप्रोच आपकी कब डेवलप होगी, बता ही नहीं पाऊंगा। बट कैसे हो सकता है ऐसा, उसका तरीका क्या है वो मैंने आपको बता दिया। हंड्रेड परसेंट अपना पढ़ने पढ़ाने में खो जाओगे ना तो हो जाएगा, आराम से हो जाएगा। हम बहुत जगह भटके होते हैं, हमें पारिवारिक चिंताएं बहुत सी होती हैं, सामाजिक चिंताएं बहुत सी होती हैं, ठीक है, अपना मेन काम है उसकी चिंताएं हैं ही, उसके अलावा दुनिया भर की चिंता बेमतलब अपने सर लिए घूम रहे, लेना एक ना देना दो, लेकिन चिंताएं लिए घूम रहे। कोई किसी बाबा का भगत बन गया, बाबा के सत्संग करता कराता घूम रहा है, ठीक है, बाबा के नारे लगाता घूम रहा है। कोई राजनीतिक मसलों में बड़ा मशगूल रहता है, कोई दुनियादारी के मसलों में जिनसे उसके काम करना कोई डायरेक्ट लेना ना एक देना। तो उन सारी चीजों से छुटकारा पाओ, टू the point focus काम पे लाओ और सब हो जाएगा। चलो तो आज के लिए बस इतना ही बच्चों, अब चलते हैं, फिर अगली क्लास में आपको जल्दी ही मिलेंगे।